नमस्कार, मैं दुष्यंत सिंह एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, इस उम्मीद के साथ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। UPPCS prelims की तैयारी भी आपकी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। इस चैनल के माध्यम से मैं आपको UPPCS के previous_year_papers के क्वेश्चंस की series लगातार प्रोवाइड करा रहा हूं और इससे जुड़े हुए छह वीडियो अब तक आपको मिल चुके हैं, जिसमें हमने छह सौ से ज्यादा प्रश्नों को व्याख्या के सहित यहां पर देखा है। आप इन क्वेश्चंस के नंबर को मत देखिए कि हमने छह सौ प्रश्न करे हैं या सात सौ प्रश्न करे हैं, हालांकि हर वीडियो में हम सौ से ज्यादा प्रश्नों को देखते हैं। तो इन छह सौ प्रश्नों की आपने जो एक्सप्लेनेशन देखी होगी, अगर आपने वीडियो देखी है तो आपको यह अनुमान अच्छी तरीके से लग गया होगा कि इसमें केवल टॉपिक्स नहीं, मैंने काफी जगह पर जहां जहां मुझे लगा जरूरी है वहां पर मैंने पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर दिया है। ठीक है, और मैं इस बात को दावे के साथ कह रहा हूं कि अगर आप इस series को देख करके जा रहे हैं, ये पूरी series मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, चाहे पहला पेपर है चाहे दूसरा पेपर है, सी सेट वाला, तीस सालों में जितने भी पेपर हुए हैं UPPSC के द्वारा आयोजित किए गए सारे के सारे पेपर्स मैं आपको यहाँ एक्सप्लेनेशन के साथ में प्रोवाइड कराने वाला हूँ। अगर आप इन पेपर्स को बहुत अच्छी तरीके से तैयार करके जा रहे हैं, इनकी एक्सप्लेनेशन को देख करके जा रहे हैं, इन पर अपनी कमांड बना करके जा रहे हैं, ये बात आपको जिस दिन आप पेपर दे रहे होंगे पीसीएस prelims, उस दिन आपको महसूस होगी जो इसको देके जाएगा। ठीक है, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि जो बड़ी बड़ी कोचिंग्स हैं या बड़े बड़े पब्लिशर हैं, वो अगर अपना टैग लगा करके कुछ भी आपको परोस दें ना, कचरा परोस दें, वो भी आपको बड़ा अच्छा लगेगा, उसके लिए भी आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये खर्च कर देंगे। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है हमारे पास सोना पड़ा होता है और उसको हम पीतल समझ करके छोड़ जाते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें मैं नहीं कह रहा हूँ, अगर आप इस पूरी series को देखेंगे, इस पूरी series के क्वेश्चंस को देखेंगे, क्वेश्चन की जो एक्सप्लेनेशन देखेंगे, वहां से जो आपको इन्फॉर्मेशन प्राप्त होगी, तब आप इस चीज़ को समझ पाएंगे। निश्चित रूप से मैं बता रहा हूँ, यकीन मानिए, और ये जो series है आप इसको स्किप मत कीजिए, निश्चित रूप से आपको पीसीएस के prelims में इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रस्थान त्रयी में शामिल नहीं है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तो भगवत गीता, ब्रह्म सूत्र, उपनिषद, ये तीनों चीजों को हम सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? प्रस्थान त्रयी। भागवत का इससे कोई कनेक्शन नहीं है। जब हम बात करते हैं भगवत गीता की, ब्रह्म सूत्र की, उपनिषदों की, तीनों को एक अलग अलग नाम भी दिया जाता है। जैसे श्रीमद् भगवत गीता को हम कहते हैं स्मृति प्रस्थान। क्या कहते हैं? भगवत गीता को क्या कहा जाता है? स्मृति प्रस्थान कहा जाता है। उपनिषदों को श्रुति प्रस्थान के नाम से जानते हैं। ब्रह्म सूत्रों को न्याय प्रस्थान कहा जाता है। ये तीन चीजें हैं, तीनों को एक अलग अलग प्रस्थान से जुड़ा हुआ नाम दिया गया है, इसीलिए सम्मिलित रूप से इनको प्रस्थान त्रयी का नाम दिया जाता है। ये तीनों ही चीज, चाहे भगवत गीता की बात करें, ब्रह्मसूत्र की बात करें, उपनिषदों की बात करें, ये तीनों ही वेदांत के तीन प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं, प्रमुख भाग माने जाते हैं।
कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? कर्म, जो कर्म का सिद्धांत है वो मीमांसा से संबंधित है। जितनी भी फिलोसफी से जुड़ी हुई, दर्शन से जुड़ी हुई जितनी भी शाखाएं हैं, इनके बारे में व्याख्या मैं आपको पिछली series में दे चुका हूं। तो इस वजह से हम यहाँ पर चाहे न्याय मीमांसा की बात हो, वेदांत की बात हो, वैशेषिक शाखा की बात हो, इनके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे नहीं देखेंगे। और मैं रिपीटेशन रिपीटेशन से बच रहा हूँ। मैंने आपको पहले ही बताया कि जो चीज़ मैं पहले विस्तार में बता चुका हूँ उनको मैं आगे रिपीट नहीं करूँगा, ठीक है। तो जो कर्म का सिद्धांत है वो मीमांसा से जुड़ा हुआ है। मीमांसा को दो भागों में हम डिवाइड करते हैं, एक होती है आपकी पूर्व मीमांसा, एक है आपकी उत्तर मीमांसा। अब पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा जो है किस किस चीज से जुड़ी हुई है, किस किस चीज से संबंधित है, उस चीज को देख लेते हैं। तो बात जब पूर्व मीमांसा की आती है तो इसमें वेदों के जो कर्मकांड होते हैं, उनके जो क्रियाकलाप होते हैं, उनसे जुड़ी हुई जितनी भी एक्टिविटीज हैं, गतिविधियां हैं, वो पूर्व मीमांसा में है। इसलिए इसको क्या कहते हैं, धर्मीय या कर्मीय मीमांसा भी कहते हैं, क्योंकि इसमें धर्म से जुड़ी हुई चीजें देखी जाती हैं। इसके बाद में मीमांसा का जो सेकंड पार्ट है, द्वितीय पार्ट है, उसको बोलते हैं हम उत्तर मीमांसा, ठीक है। मीमांसा का जो सेकंड पार्ट है, अगला भाग है, उसको उत्तर मीमांसा के नाम से जाना जाता है। और ये जो है कंप्लीटली बेस्ड है नॉलेज के ऊपर, ज्ञान के ऊपर, ठीक है। तो ज्ञान आधारित होने के कारण उत्तर मीमांसा को ब्रह्म मीमांसा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये सातवां पार्ट है। एक चीज मैं आपको और बता देता हूं कि मैं हमेशा कहता हूं कि चालीस प्रतिशत से ज्यादा क्वेश्चन पीसीएस prelims में previous_year_papers से पूछे जाते हैं। ये बात आपको समझ में आएगी जब हम आठवां पार्ट करेंगे इसका, जो मैंने तैयार किया है वो मैंने खुद महसूस किया है उस चीज में, ये मैंने देखा है कि कैसे पिछले तीन से चार सालों के जो क्वेश्चंस होते हैं, चाहे उनके ऑप्शंस होते हैं, उन्हीं को तोड़ मरोड़ करके अगला पेपर तैयार कर दिया जाता है। पीसीएस का ये एक बहुत अच्छा ट्रेंड है, इसको हम अच्छी बात कह सकते हैं, क्योंकि अगर हम previous_year_papers को बहुत अच्छी तरीके से तैयार करते हैं और एनालिसिस इसका करते हैं, इसका विश्लेषण करते हैं, तो हमें ये बात पता चलती है कि साल दर साल हर दो तीन साल में जो प्रश्न हैं वो पिछले वर्षों के पेपरों से रिपीट होते रहते हैं। मैं आपको बताता चलूंगा अगले पेपर से, जब अब तक हम सात पेपर कर लेंगे इसको मिला करके, जब आठवें पेपर पर पहुंचेंगे तो आठवें पेपर में आपको बहुत सारी चीजें ऐसी बताऊंगा जो आपने लगभग शायद अगर आप सात series, सातवीं series भी अगर आप देख रहे हैं तो आपको ये अनुमान लग जाएगा जब हम आठवां पेपर करेंगे कि पिछले सात पेपर्स में जितनी चीजें करी हैं उन्हीं को तोड़ मरोड़ के आठवां पेपर बना था। ऐसे ही फिर आठवें के बाद में तीन चार पेपर देखेंगे, फिर अगला पेपर देखेंगे तो आपको पता चलेगा पिछले चार पांच पेपर्स में से तोड़ मरोड़ के चाहे ऑप्शंस को तोड़ा मरोड़ा गया हो, चाहे क्वेश्चंस को तोड़ा मरोड़ा गया हो और अगला पेपर तैयार कर दिया गया हो। तो ये सारी चीजें रिपीटेड होती हैं, ठीक है। बस हमको समझना है ये चीज को, दिखेंगी नहीं आपको, आपको बस समझना पड़ेगा चीजों को। अगला है, मानव द्वारा सबसे पहले जो अनाज प्रयुक्त किया गया था वो कौन सा था? तो वो था सर जौ, ठीक है। मानव द्वारा सबसे पहले प्रयुक्त किया गया अनाज जौ था।
लगभग आठ हज़ार ईसा पूर्व में मनुष्यों के द्वारा जौ की खेती की जाने वाली पहली अनाज के रूप में जौ को व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है। आठ हज़ार ईसा पूर्व के समय में हमको जौ की खेती होने के प्रमाण मिलते हैं। हालांकि कुछ जगहों पर चावल और गेहूं की खेती को भी देखा जाता है, लेकिन सबसे पहले बात की जाए तो जौ की खेती की गई थी, उसके बाद में जो है हमें चावल और गेहूं की खेती होने के प्रमाण मिलते हैं। दो हज़ार एक से दो हज़ार छह के बीच में एक लहुरादेव स्थान है, ये संत कबीर नगर यूपी में है। यहाँ पर एक उत्खनन किया गया था, खुदाई की गई थी और यहाँ से हमको पता चला कि नौ हज़ार से लेकर के आठ हज़ार ईसा पूर्व के बीच में जो मनुष्य रहा करता था, मानव की जो गतिविधियां थीं, वहां पर चावल की खेती की शुरुआत के साक्ष्य के जो है हमको प्रमाण मिलते हैं। इसके अलावा मेहरगढ़ जो है ये बलूचिस्तान में है, वर्तमान पाकिस्तान में, जो एक नव पाषाण काल से जुड़ी हुई बस्ती है, वहां पर सात हज़ार ईसा पूर्व तक चावल की खेती का प्रमाण मिलता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि मनुष्य के द्वारा सबसे पहले किस अनाज को यूज किया गया था, तो वो जौ है। कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? रवि कीर्ति, ये पुलिकेशन द्वितीय से संबंधित हैं, उनके राजदरबार से संबंधित हैं। भवभूति, ये कन्नौज के जो यशोवर्मन थे उनसे रिलेटेड है। हरिषेण जो है ये हर्ष से संबंधित नहीं है, हर्षेण जो थे गुप्त राजा समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, ठीक है। दंडी नरसिंह वर्मन से जुड़े हुए हैं। इससे जुड़ी हुई अतिरिक्त जानकारी देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हरिषेण की। हरिषेण गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त के राजकवि थे और इन्होंने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। रविकीर्ति की बात करते हैं तो ये पुलिकेशन द्वितीय के दरबारी कवि थे। पुलिकेशन द्वितीय चालुक्य वंश के बहुत प्रतापी शासक माने जाते हैं, जिन्होंने छह सौ दस से लेकर के छह सौ बयालीस ईस्वी पूर्व तक शासन किया था। पुलिकेशन द्वितीय की सबसे उल्लेखनीय सैन्य उपलब्धि क्या थी? इन्होंने जो सम्राट हर्षवर्धन, जिनका नाम आपने सुना होगा, उनको हराया था, उन पर विजय प्राप्त करी थी, जिन्होंने उत्तरी भारत के अधिकांश हिस्सों पर शासन किया था हर्षवर्धन ने, ठीक है। रविकीर्ति ने ऐहोल अभिलेख की भी रचना की थी। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है। ऐहोल अभिलेख किसके द्वारा रचित है? तो रविकीर्ति के द्वारा। और रविकीर्ति किससे संबंधित हैं? ये पुलिकेशन द्वितीय के दरबार से संबंधित हैं। भवभूति का नाम आता है, ये संस्कृत के महान कवि और सर्वश्रेष्ठ नाटककार माने जाते हैं। इनके जो रचनाएं हैं, इनके जो नाटक हैं, उनको समतुल्य माना जाता है, मतलब बराबर इंपॉर्टेंस दी जाती है जितनी इंपॉर्टेंस कालिदास के नाटकों को दी जाती है, ठीक है। भवभूति के द्वारा रचित तीन नाटक प्राप्त होते हैं, एक महावीर रचितम, एक उत्तर रामचरितम और एक मालती माधव, ठीक है। इसमें से जो उत्तर रामचरितम है विशेष रूप से आपको याद रखना है, कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। उत्तर रामचरितम की रचना किसने की थी? भवभूति ने।
दंडी की बात करते हैं। दंडी संस्कृत भाषा के प्रसिद्ध साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं। इनके जीवन के संबंध में प्रमाणिक सूचनाओं का अभाव है, बहुत कम जानकारी इनके बारे में मिलती है। कुछ विद्वान इन्हें सातवीं शताब्दी के उत्तरार्ध, मतलब सातवीं शताब्दी के समापन और आठवीं शताब्दी के प्रारंभ के बीच की जो समयावधि है उस टाइम पर इनका जन्म मानते हैं। तो कुछ विद्वान मानते हैं कि इनका जन्म पाँच सौ पचास और छह सौ पचास ईस्वी के बीच हुआ था। एक इतिहासकार हैं पिरोल, पिरोल ये कहते हैं कि मृक्षकटिकम दंडी की ही तीसरी रचना है। आपने पढ़ा होगा कि मृक्षकटिकम किसकी रचना है, ये शूद्रक की रचना है, शूद्रक के द्वारा इसकी रचना की गई थी। लेकिन एक इतिहासकार पिरोल ये मानते हैं कि संभवतः मृक्षकटिकम जो है वो दंडी की तीसरी रचना है। हालांकि पेपर में आ जाए तो आपको शूद्रक ही लगाना है, ये केवल उनका मत है, ठीक है। अगला है, काव्य शैली का सबसे प्राचीनतम जो नमूना है वो किसके अभिलेख में मिलता है? काव्य शैली का सबसे प्राचीनतम नमूना मिलता है काठियावाड़ के रुद्रदामन अभिलेख, ठीक है, काठियावाड़ के रुद्रदामन अभिलेख में। आ, इसके बाद में जो तोलकाप्पियम ग्रंथ, अब जो रुद्रदामन का काठियावाड़ का जो रुद्रदामन अभिलेख है, इसके बारे में जानकारी आपको पिछली series में मैं दे चुका हूँ, काफी इसके बारे में मैंने विस्तार से बात करी थी। तोलकाप्पियम ग्रंथ जो है ये किससे संबंधित है, ठीक है, तो तोलकाप्पियम जो ग्रंथ है ये व्याकरण और काव्य से जुड़ा हुआ ग्रंथ है, ठीक है। ये दक्षिण भारत के जो आपने सुना होगा संगम हुए थे, उन संगमों में इनकी रचना हुई थी। जैसे अगर इसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो तोलकाप्पियम ग्रंथ जो है इसकी रचना कपाटपुरम में अगस्त्य ऋषि की अध्यक्षता में जो दूसरा संगम हुआ था दक्षिण भारत में, उसमें जो है इसकी रचना की गई थी। किसने करी थी? तोलकाप्पियर ने। तोलकाप्पियर इसका रचनाकार है, ग्रंथ का नाम है तोलकाप्पियम, ठीक है, रा और मा का अंतर है। तोलकाप्पियर द्वारा इसकी रचना की गई और ये जो है इसकी जो पृष्ठभूमि है, मतलब ये किस चीज से संबंधित है, ये व्याकरण और अलंकार शास्त्र का प्राचीनतम तमिल ग्रंथ है। इस व्याकरण ग्रंथ में आठ प्रकार के विवाहों का उल्लेख भी मिलता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बंदरगाह पोडुके नाम से पोडुके नाम से the Periplus of the Erythraean Sea के लेखक को ज्ञात था? ये जो Periplus of the Erythraean Sea रचना है, इसका जो लेखक है इसका नाम आज तक पता नहीं चला है, अज्ञात के रूप में इसको माना जाता है। संभवतः ये एक व्यापारी था उस टाइम का, ठीक है। तो पोडो के नाम से the Periplus of the Erythraean Sea के लेखक को अरिकमेडु के बारे में पता था, अरिकमेडु बंदरगाह के बारे में इसने उल्लेख किया है। यहाँ से कुछ अतिरिक्त जानकारी देखते हैं। The Periplus of Erythraean Sea के लेखक ने भारत और रोमन व्यापारिक संबंधों का विवरण प्रस्तुत किया है तथा इसी विवरण में उसने अरिकमेडु नाम के बंदरगाह का उल्लेख किया है जो वर्तमान में पौंडीचेरी संघ शासित प्रदेश के अंतर्गत आता है। इसको इसने पंडुका या कोरके नामक पत्तन को कालची नाम से उच्चारित या विश्लेषण किया है।
इसके बाद में आगे देखते हैं, एक और बंदरगाह है ताम्रलिप्ति। ताम्रलिप्त या ताम्रलिप्ति बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित एक प्राचीन नगर था। विद्वानों का ऐसा मानना है कि वर्तमान तामलुक ही प्राचीन ताम्रलिप्ति था। ऐसा माना जाता है कि मौर्य साम्राज्य के दक्षिण एशिया तथा दक्षिण पूर्व एशिया के लिए यह नगर व्यापारिक निकास का एक प्रमुख बिंदु था। एक और बंदरगाह आपको नाम देखने को मिलेगा बर्बेरिकम। ये बंदरगाह पाकिस्तान में आधुनिक समय का जो कराची शहर है इसके पास में जो बंदरगाह था पुराने समय में वो बर्बेरिकम था। ठीक है, वर्तमान में जो है ये अगर इसकी अवस्थिति देखी जाए तो वर्तमान में कराची शहर जो है इसके आसपास जो है इसकी अवस्थिति थी। ताम्राश्म काल में, ताम्राश्म काल या आ, कह सकते हैं आप ताम्रपाषाण काल, इसमें जो महाराष्ट्र के लोग थे वे मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह दफना करके रखते थे, दिशा क्या होती थी, तो उत्तर से दक्षिण की ओर। कुछ एक्स्ट्रा जानकारी, ताम्रपाषाण काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को उत्तर दक्षिण दिशा में कलश में रखकर अपने घर के अंदर ही दफना देते थे और साथ में वह जो मृतक व्यक्ति होता था उससे जुड़ी हुई जो चीजें होती थी, वस्तुएं होती थी, जिनमें कुछ मिट्टी की वस्तुएं भी होती थी, तांबे की वस्तुएं भी होती थी, उनको भी उसी के साथ में दफना देते थे, उसके साथ में रख देते थे। ताम्रपाषाण महाराष्ट्र के कुछ प्रमुख स्थलों की बात की जाए तो अहमदनगर जो है वहां पर एक स्थान है आपका जोरवे, नेवासा और दायमाबाद। ठीक है, पुणे में चंदौली, सोनगांव और इनामगांव जो है ये प्रमुख रूप से महाराष्ट्र के ताम्रपाषाणकालीन स्थलों में माने जाते हैं। निम्न में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद की जो उत्पत्ति हुई है वो ऋग्वेद से हुई है। सामवेद में जो चीजें संकलित की गई हैं वो ऋग्वेद से ली गई हैं। सामवेद में देवताओं की स्तुति में गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह किया गया है। इसमें जो पंद्रह सौ पचास छंद समाहित हैं उनमें से केवल पिचहत्तर छंद ही नए हैं, बाकी के जो सारे हैं वो ऋग्वेद से ही ग्रहण किए गए हैं। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ करी थी? तो भागवतों ने प्रारंभ करी थी। वैष्णव धर्म का उद्भव भागवत धर्म से ही माना जाता है और इस धर्म के प्रवर्तक माने जाते हैं कृष्ण, जो कि वृष्णि शाखा के प्रमुख व्यक्ति थे। इनका मूल निवास स्थान शूरसेन जनपद के अंतर्गत मथुरा माना जाता था और इनके जो गुरु थे उनका नाम था घोर अंगिरस। जबावित क्या चीज है? जबावित किस चीज से संबंधित? तो जबावित जो थे ये राज्य से संबंधित कानून थे। ठीक है, जबावित जो थे ये राज्य से संबंधित कानून थे और ये किस टाइम पर प्रचलित थे? जब सल्तनत एरा जो चल रहा था आपका, सल्तनत काल का जो समय था, वहां पर जवाबित जो है राज्य कानूनों को कहा जाता था। सैद्धांतिक रूप में सल्तनत काल में राज्य का जो स्वरूप था शरीयत के कानून के अनुसार था। ये जो धार्मिक कानून होता था मुस्लिमों का उसके अनुसार चलता था, लेकिन राज्य द्वारा कुछ धर्मनिरपेक्ष कानून बनाए गए थे और उन्हीं धर्मनिरपेक्ष कानूनों को जबावित के नाम से जाना जाता था।
यहाँ पर कुछ चीज़ें सुमेलित करने के लिए हैं, ये पहले से ही मैंने सुमेलित कर रखी हैं। आईने दहसाला पद्धति जो है ये अकबर के समय में प्रचलित हुई थी। टोडरमल ने इसको स्टार्ट किया था, इसको टोडरमल बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता था। चहलगानी अमीरों का जो प्रचलन देखने को मिलता है ये मोहम्मद तुगलक के काल में। तुर्कान ए चहलगानी जो उस संस्था थी ये इल्तुतमिश से रिलेटेड है। और सड़क ए आजम या ग्रैंड ट्रंक रोड इसको कहा जाता है, ये शेरशाह से जुड़ी हुई है। इनको विस्तार से देखते हैं। आईने दहसाला या इसको टोडरमल बंदोबस्त कहा जाता है, ये मुगल साम्राज्य में बादशाह अकबर के शासनकाल में राजा टोडरमल के द्वारा स्थापित की गई भू राजस्व जो व्यवस्था होती है उसकी एक पद्धति थी। इस प्रणाली के अंतर्गत राजा टोडरमल ने अलग अलग फसलों पर नगद के रूप में वसूल किए जाने वाले लगान का करीब दस वर्ष का एवरेज निकाला और इस एवरेज निकाल करके उसका एक तिहाई जो था वो भू राजस्व के रूप में निश्चित किया था। ठीक है, अब जैसे मैंने बताया था ना एक्सप्लेनेशन, अब यहाँ पे देखना कितनी एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगी, पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे इस पर हम बहुत कम समय में। इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि की पैमाइश जो होती थी, भूमि की जो नाप जोख होती थी, उसे चार भागों में बांटते थे। ठीक है, और वो चार भागों में बांटी गई भूमि कौन कौन सी थी? पोलज भूमि, ठीक है, परती भूमि, छच्चर या चाचर भूमि। पोलज भूमि क्या होती थी? इस भूमि पर नियमित रूप से खेती की जाती थी। जिस भूमि पर नियमित रूप से खेती करी जाती थी उसको पोलज भूमि कहते थे। कुछ भूमि ऐसी थी ऐसी होती थी जो उर्वरा शक्ति प्राप्त करने के लिए एक या दो वर्ष तक परती पड़ी रहती थी, मतलब उस पर एक दो वर्ष का गैप दे करके खेती करी जाती थी ताकि भूमि की उर्वरता जो है, भूमि का जो उपजाऊपन है वो बना रहे, तो उसको बोलते थे परती भूमि। ऐसी भूमि जिस पर लगभग तीन या चार वर्षों तक खेती नहीं की जाती थी वो कहलाती थी छच्छर या चाचर भूमि। और एक चौथी आती थी आपकी बंजर भूमि। बंजर भूमि आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे, निकृष्ट कोटि की भूमि, सबसे खराब कैटेगरी की जो भूमि होती थी जिसे लगभग पांच वर्षों तक खेती के प्रयोग में न लाया गया हो, वो बंजर भूमि के अंतर्गत आती थी। ठीक है, ये पहला ऑप्शन। अब दूसरे ऑप्शन में बात करी गई थी तुर्काने चहलगानी की, इसके बारे में देखते हैं। तुर्काने चहलगानी गुलाम वंश के दूसरे बादशाह इल्तुतमिश, ठीक है, इसको अल्तमस भी कहा जाता था, बारह सौ ग्यारह से बारह सौ छत्तीस के बीच में इसका शासनकाल माना जाता है। इसके द्वारा बनाया गया चालीस तुर्क सरदारों का एक ग्रुप था, एक दल था, जिसे तुर्काने चहलगानी कहा जाता था। बादशाह ने अपने राजतंत्र को बांटने या सहयोग करने के लिए इसका निर्माण किया था, इसको बनाया था। दिल्ली सल्तनत में केवल बादशाह के पास ही संपूर्ण सेना की कमान नहीं होती थी, तुर्काने चहलगानी का भी उसमें क्या होता था, उसमें हस्तक्षेप उनका रहता था। अगला ऑप्शन था ग्रैंड ट्रंक रोड।
दक्षिण एशिया के सबसे पुराने और सबसे लंबे रास्तों में से ये एक माना जाता है। दो सदियों से अधिक काल के लिए, लगभग दो सौ वर्षों तक इस मार्ग ने भारतीय उपमहाद्वीप के पूर्वी एवं पश्चिमी भागों को जोड़ने का काम किया था। यह हावड़ा के पश्चिम में स्थित बांग्लादेश के चटगांव से स्टार्ट होता है और लाहौर पाकिस्तान से होते हुए अफगानिस्तान में काबुल तक जाता है। पुराने समय में इसको अलग अलग नामों से जाना जाता था, उत्तर पथ, शाहराह, ठीक है, राह ए आजम, सड़क ए आजम, बादशाही सड़क और ग्रैंड ट्रंक रोड। ये सभी जो है इसके अलग अलग नाम जो है अलग अलग समय में दिए गए। राज्य के मामले में शिवाजी एक मंत्री परिषद से परामर्श लेते थे, ये कथन है, और कारण है कि प्रत्येक मंत्री अपने विभाग को स्वतंत्र रखता था। तो आपने देखा होगा शिवाजी के टाइम पर एक अष्ट प्रधान जो थी, ठीक है, वो मंत्री परिषद के बारे में आपको जानकारी मिलती है, ठीक है। और हर मंत्री का उसमें क्या होता था, अपना जो है एक अलग जो है आपका विभाग होता था जिसको वह स्वतंत्र रूप से उसका संचालन करता था। तो इसमें जो ए और आर यानी जो कथन है आपका, कारण है, दोनों सही हैं, और जो कारण है वो कथन की सही व्याख्या भी करता है। तो पहला ऑप्शन आपका इसका सही है। अब यहाँ से देखते हैं पूरी अष्ट प्रधान जो थी मंत्री परिषद थी शिवाजी के टाइम की, पूरी की पूरी यहाँ पर मैंने आपके लिए रखी है, इसको आप देख लीजिएगा। शासन के कार्यों को सुचारू रूप से चलाने के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज ने एक आठ मंत्रियों की परिषद का गठन किया गया था, जिसे शिवाजी का अष्ट प्रधान मंडल कहा जाता था। इनकी भूमिका मात्र सलाहकार होती थी, मतलब ये जो आठ मंत्री होते थे ये केवल पेशवा को सलाह देते थे। ये जो है इनकी जो भी सलाह होती थी वो बाध्यकारी नहीं होती थी कि राजा इनकी बात को माने या ना माने, ठीक है। तो छत्रपति जो होते थे इन मंत्रियों की सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं होते थे। अब इन आठों मंत्रियों के नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, पदों के नाम। तो पेशवा सबसे पहला होता था, ये सभी मंत्रियों का प्रधान कहा जाता था, एक तरह से इसकी कंपेयरिंग हम प्रधानमंत्री से कह सकते हैं, सभी मंत्रियों का मुखिया, ठीक है। प्रशासन में सबसे ऊपर राजा होता था और राजा के बाद में जो अगला स्थान आता था वो पेशवा का आता था। इसके बाद में एक आता था अमात्य, ये जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं वर्तमान समय में वित्त मंत्री, धन से या वित्तीय जो मामले होते हैं उनकी देखरेख करने का काम अमात्य का था। ये राजस्व संबंधी मुद्दों के प्रति उत्तरदायी था। इसकी तुलना मौर्यकालीन राजा अशोक के महामात्य से की जा सकती है, मानी जो काम मौर्य काल में महामात्य के द्वारा किया जाता था वही कार्य शिवाजी के टाइम में अमात्य करता था। मंत्री जो होता था ये राजा के जो भी दैनिक कार्य होते थे उनकी जानकारी रखता था, इसे वकिया नबीस भी कहते थे। सचिव का पद जो था ये राजा के पत्र व्यवहार और शाही मोहर जैसे दफ्तर के या ऑफिस से जुड़े हुए जो कार्य होते थे वो करता था। सुमंत कहते थे आपके फॉरेन मिनिस्टर को, जो विदेश से जुड़े हुए मामले देखता था। सेनापति सैनिकों का प्रधान होता था, जितनी भी सेना होती थी उसका जो मुखिया होता था उसको सेनापति कहते थे। पंडित राव होता था दान का अध्यक्ष, और न्यायाधीश जो होता था वो कानूनी मामलों का निर्णायक होता था। ये शिवाजी की अष्टप्रधान मंत्रिमंडल थी, ठीक है। निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत विजारत का चरमोत्कर्ष हुआ? तो विजारत का जो उल्लेख देखने को मिलता है वो तुगलक काल में देखने को मिलता है।
विजारत क्या था? ये वजीर का कार्यालय था, ठीक है। वजीर जो मंत्री होता था, वजीर का कार्यालय था। इसको एक और नाम दिया जाता था दीवाने विजारत, संक्षेप में इसको हम विजारत कह देते हैं। इसे वित्त विभाग कहा जा सकता है उस टाइम का, तुगलक काल में इसको फाइनेंस डिपार्टमेंट का नाम दिया जा सकता है। मुस्तौफी महालेखा परीक्षक होता था। खजीन ये खजांची होता था, जो कैश वैश का या जो धन से जुड़े हुए मामले देखता था। मजमदार क्या होता था? ये हिसाब संग्रह करता होता था, ये पूरा लेख जोख रखता था, कितना पैसा कहाँ पे खर्च हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। ये सारे जो थे इस दीवाने विजारत के कर्मचारी थे, मुस्तौफी, खजीन और मजमदार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के दक्षिणी अभियान जो थे धन प्राप्ति के अभियान थे। कारण है वह दक्षिणी राज्यों को कब्जे में करना चाहता था। तो कथन बिल्कुल सही है, अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण भारत पर जो अभियान हुए, आक्रमण हुए उसके, उनका एक ही उद्देश्य था, ज्यादा से ज्यादा मात्रा में धन एकत्रित करना। लेकिन उसका ये मोटिव नहीं था कि वो दक्षिणी राज्यों को कब्जे में करके उन पर शासन करे, उसका केवल एक ही मोटिव था, पैसा इकट्ठा करना, ठीक है। तो कथन सही है, कारण गलत है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। सुमेलित से जुड़े हैं जियाउद्दीन बर्नी, इन्होंने किसकी रचना करी थी? तारीख फिरोज शाही की। हसन निजामी के द्वारा ताजुल मासिर नामक रचना करी गई। मिन्हास उस सिराज के द्वारा तबकात ए नासरी की रचना की गई, ठीक है। ऐसे ही याहिया बिन अहमद के द्वारा तारीख ए मुबारक शाही की रचना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, सत्रह सौ पचास ईस्वी तक जो मराठा साम्राज्य था पेशवा की अध्यक्षता में एक परिसंघ बन गया था। कारण है कि साहू के जो उत्तराधिकारी थे पेशवा की इच्छा पर निर्भर थे। दोनों ही जो चीजें हैं वो सही हैं, कथन भी सही है। सत्रह सौ पचास ईस्वी के आसपास तक मराठा साम्राज्य जो था वो पेशवा की अध्यक्षता में राज्यों का एक संघ हो गया था। छोटे छोटे जो भी मराठा राज्य थे उन मिलाकर के उनका एक संगठन बना दिया गया था। और साहू के जितने भी उत्तराधिकारी थे, पेशवा को इतनी पावर हो गई थी कि वो जो है उसकी इच्छा पर निर्भर थे, नाम मात्र के राजा रह गए थे, नाम मात्र के छत्रपति रह गए थे, ठीक है। साहू तक जो है छत्रपति के अंदर पावर यहाँ पर देखने को मिलती है, लेकिन जैसे ही जितने भी कार्य थे राज्य से जुड़े हुए, जितनी भी पावर्स थी, जब वो पेशवा को दी गई थी तो उसके बाद में जो राजा की स्थिति थी वो बिल्कुल भारतीय राष्ट्रपति जैसी हो गई थी, बहुत ज़्यादा अधिकार उसके पास नहीं बचे थे। यहाँ देखते हैं सत्रह सौ पचास की संगोला की संधि हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, संगोला की संधि सत्रह सौ पचास। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर हम मराठाओं की बात करते हैं तो इसी संधि के अनुसार जो पावर थी वो पेशवा के हाथ में जो है हस्तांतरित कर दी गई थी, यानी पेशवा के हाथ में जो सत्ता हस्तांतरण की प्रोसेस था वो लगभग पूरा हो चुका था। और इसके लिए जो प्रमुख रीजन माना जाता है सत्रह सौ पचास की संगोला की संधि। अब यहाँ से क्या हुआ, छत्रपति जो थे वो केवल नाम मात्र के राजा रह गए थे तथा उनके उत्तराधिकारी पेशवा की इच्छा पर ही निर्भर थे, ठीक है। आगे देखते हैं फिरोज तुगलक, ये संबंधित है आपका दीवाने रियासत से। बलबन ने नौरोज नामक उत्सव प्रारंभ किया था। अलाउद्दीन जो है उसने नहरों का निर्माण करवाया था।
और जहांगीर के दरबार में टॉमस रो नाम का अंग्रेज जो राजदूत है वो आया था, ठीक है। ये इनकी एक्सप्लेनेशन मैंने इसलिए नहीं दी है, पहले हम इनके बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देख चुके हैं, इसके बारे में जो अतिरिक्त व्याख्या है पहले हम पढ़ चुके हैं, इस वजह से मैं यहाँ पर रिपीटेशन इसका नहीं करूँगा। आत्माराम पांडुरंग ये प्रार्थना समाज से संबंधित हैं। दयानंद सरस्वती आर्य समाज से जुड़े हुए हैं। राजा राममोहन राय ये आदि ब्रह्म समाज, ठीक है, ये गलत है, आदि ब्रह्म समाज की जो स्थापना थी वो इन्होंने नहीं करी थी। विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी थी। अब इन सभी समाजों के बारे में पृथक से देखते हैं। जैसे सबसे पहले बात करें प्रार्थना समाज की, तो प्रार्थना समाज भारतीय नवजागरण के दौर में धार्मिक और सामाजिक सुधारों के लिए स्थापित किया गया समुदाय था। इसकी स्थापना करी थी आत्माराम पांडुरंग, महादेव गोविंद रानाडे और इतिहासकार आर जी भंडारकर, ठीक है। इन्होंने बंबई में इकतीस मार्च अठारह सौ सड़सठ को इसको जो है स्थापित किया था। आर्य समाज की बात करते हैं तो एक हिंदू सुधार आंदोलन है जिसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने अठारह सौ पचहत्तर में बंबई में मथुरा के स्वामी बिरजानंद की प्रेरणा से करी थी। आदि ब्रह्म समाज जिसके बारे में बात कर रहे थे, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना ब्रह्म समाज के विभाजन के बाद में आचार्य केशव चंद्र सेन द्वारा की गई थी। आदि ब्रह्म समाज की स्थापना वर्तमान जो कोलकाता है, ठीक है, वहां पर हुई थी। ब्रह्म समाज का अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में विखंडन हो गया था, पहले जो ब्रह्म समाज चलता था, ठीक है। और केशव चंद्र सेन को देवेंद्रनाथ टैगोर ने आचार्य के पद से हटा दिया था, इस वजह से केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना की और पहले का जो ब्रह्म समाज चला रहा था उसे आदि ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। सबसे पहला जो ब्रह्म समाज था, ठीक है, वही आदि ब्रह्म समाज बना और इसका जो विभाजन हुआ था वो किस वो किस नाम से जाना गया, भारतीय ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया, ठीक है। बीस अगस्त अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना जो है वो राजा राममोहन राय और द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा की गई थी। तो राजा राममोहन रॉय जो है वो ब्रह्म समाज से संबंधित है, ना कि आदि ब्रह्म समाज से संबंधित है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी एक मई अठारह सौ सत्तानवे को रामकृष्ण परमहंस के परम शिष्य स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा, ठीक है। इसका मुख्यालय कोलकाता के निकट स्थान पड़ता है आपका बेलूर, वहां पर इसका जो है मुख्यालय है। निम्न में से ऐसा कौन सा देसी राज्य है जो यथावत समझौते का पक्षधर था? मतलब जब रियासतों का विलय हो रहा था भारतीय संघ में, तो ऐसी कौन सी रियासत थी जिसने मना कर दिया था कि हमारी जो कंडीशन सिचुएशन अब तक चली आ रही है हम उसी स्थिति में रहना चाहते हैं, हम किसी भी संघ में अपना विलय नहीं करना चाहते हैं, तो वो हैदराबाद था। तेरह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस के ऑपरेशन पोलो के तहत भारतीय सैनिकों को हैदराबाद भेजा गया था। चार दिन तक संघर्ष चला और अंततः हैदराबाद जो है भारत का अभिन्न अंग बन गया। यानी आपसे इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि हैदराबाद को किस ऑपरेशन के तहत भारतीय संघ में शामिल किया गया था, तो ऑपरेशन पोलो।
बाद में जो हैदराबाद का निज़ाम था उसने आत्मसमर्पण कर दिया और आत्मसमर्पण करने के कारण उसको पुरस्कृत किया गया और हैदराबाद राज्य का उसको क्या बनाया गया, गवर्नर बनाया गया। एक ऐसी रियासत जहां की बहुसंख्यक जनसंख्या मुस्लिम थी जबकि राजा हिंदू था, ये बात हो रही है आपकी कश्मीर की, ठीक है। तो एक ऐसी रियासत जहां की बहुसंख्यक जनसंख्या मुस्लिम थी जबकि राजा हिंदू था। राजा हरि सिंह ने पाकिस्तान या भारत में शामिल होने के लिए विलय पत्र पर कोई निर्णय न लेते हुए मौन स्थिति बनाए रखी थी। इसी दौरान पाकिस्तानी सैनिकों और हथियारों से लैस जो आतंकवादी थे, आदिवासी लिख गया है, गलत है, हथियारों से लैस जो आतंकवादी थे उन्होंने कश्मीर में घुसपैठ कर दी, हमला कर दिया और महाराज ने भारत सरकार से मदद की अपील की। राजा ने शेख अब्दुल्ला को अपने प्रतिनिधि के रूप में सहायता के लिए जो है दिल्ली भेजा था। छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए थे और भारत संघ का जो है एक भाग बन गया था जम्मू कश्मीर। तो आपसे पूछा जाए कि जम्मू कश्मीर का विलय किसके द्वारा हुआ, तो विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके। हैदराबाद का विलय कैसे हुआ? ऑपरेशन पोलो की जो सैनिक कार्रवाई थी उसके फलस्वरूप हुआ, ठीक है। ऐसे ही जूनागढ़ का नाम आता है। जूनागढ़ का जो विलय हुआ था भारतीय संघ में वो जनमत संग्रह के फलस्वरूप हुआ था, ठीक है। तो इसी में देखते हैं जम्मू कश्मीर में कि नाइनटीन फिफ्टी टू में दिल्ली समझौते पर हस्ताक्षर हुए, जिसके तहत भारतीय संविधान में जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान किया गया। छह फरवरी उन्नीस सौ चौवन को जम्मू कश्मीर की संविधान सभा ने भारत संघ के साथ विलय का अनुमोदन किया था। नाइनटीन फिफ्टी टू में दिल्ली समझौते पर हस्ताक्षर हुए, ये जो है रिपीट हो गया यार, ठीक है। गुजरात के दक्षिण पश्चिम में एक रियासत है जूनागढ़, जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत में शामिल नहीं हुई थी। उसकी जो अधिकांश पॉपुलेशन थी वो हिंदू और राजा था उसका मुस्लिम। फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को जनमत संग्रह कराया गया, लोगों का मत लिया गया और जो लगभग सर्वसम्मति से भारत के फेवर में गया और जूनागढ़ का विलय जो है भारत में हो गया। रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? तो ये सुकर चकिया मिसल से संबंधित थे। इससे पिछले जो हमने series करी थी उसमें मैंने रणजीत सिंह से जुड़ी हुई जितनी भी मिसलें थी उनके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दे दी थी, तो यहाँ पर हम विस्तार से बात नहीं करेंगे। निम्न में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा है? तो चतुराईपूर्ण निष्क्रियता जो थी वो जॉन लॉरेंस से संबंधित है। आंग्ल अफगान संबंधों से संबंधित चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति का संबंध जॉन लॉरेंस से लगाया जाता है। यह नीति लॉर्ड एलनबरो के काल से स्टार्ट हुई, लॉर्ड नॉर्थब्रुक के वाइसराय काल तक की चलती रही। कुशल अकर्मण्यता, ये भी शब्द जो है इसी से संबंधित है, यानी अगर आपसे बात की जाए कुशल अकर्मण्यता या फिर चतुराईपूर्ण निष्क्रियता एक ही चीज है। इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था जे डब्ल्यू एस वाइली द्वारा, ठीक है। एडिनबरा के एक लेख में, एडिनबरा एक पत्रिका थी, मैगजीन थी, एडिनबरा रिव्यू, इसके लेख में जो है इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया गया था, कुशल अकर्मण्यता।
निम्न यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया, तो इनका जो काल है कौन सी सबसे पहले आई उसके हिसाब से उसको देखना है। अंग्रेज, डच, फ्रांसीसी, पुर्तगाली। तो यहाँ पर इसको देखते हैं। सबसे पहले जो है आपको पता ही है चौदह सौ अट्ठानवे में कौन आए थे, पुर्तगाली आए थे, ठीक है। पुर्तगालियों के बाद में सोलह सौ ईस्वी में आपके आए थे अंग्रेज, अंग्रेजों के बाद में आते हैं आपके फ्रांसीसी, ठीक है, और फ्रांसीसियों के बाद में आए आपके डच। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं चार, सबसे पहले ये चार के बाद में आपका अंग्रेज एक हो गया, और फिर उसके बाद में आपका फ्रांसीसी तीन, और फिर डच दो, चार एक तीन दो, ठीक है। यहाँ जानकारी देखते हैं कि भारतीय व्यापार में जो पुर्तगाली आए चौदह सौ अट्ठानवे में, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ ईस्वी में, डच आए पंद्रह सौ छियानवे में, फ्रांसीसी प्रविष्ट हुए सोलह सौ चौंसठ में, ठीक है। निम्न में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कांग्रेस स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे। क्या कारण था, क्यों उपस्थित नहीं थे, उसको देखते हैं। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना को मूर्त रूप प्रदान किया था, जिसके तत्वावधान में पहला अखिल भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन अठारह सौ तिरासी में आयोजित किया जा चुका था और दूसरा आयोजित होना था अठारह सौ पचासी में, और अठारह सौ पचासी में ही इंडियन नेशनल कांग्रेस का भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित होना था। तो दोनों की व्यस्तता के कारण वे जो है इसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस वाले अधिवेशन में सम्मिलित नहीं हुए थे, क्योंकि वो उन्होंने जो खुद का संघ स्थापित किया था अखिल भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन जो है वो जो है उसके सम्मेलन में शामिल हुए थे। लाल, बाल और पाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? तो केवल इन तीनों त्रिगुट में से, मतलब जो त्रिगुट है लाल लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्रपाल, इन तीनों में से केवल लाला लाजपत राय जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जो है बने थे। लाला लाजपत राय और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ बीस में कोलकाता में आयोजित विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष थे। इसके अतिरिक्त बाल गंगाधर तिलक को भी उन्नीस सौ अठारह में आयोजित होने वाले अधिवेशन हेतु अध्यक्ष निर्वाचित किया गया था, लेकिन मानहानि मुकदमे में पैरवी के प्रकरण के कारण ये उपस्थित नहीं हो सके थे। तो तीनों में से केवल अध्यक्ष रहे थे लाला लाजपत राय, हालांकि नामित इनको भी किया गया था बीजी तिलक को, लेकिन ये जो है उपस्थित उसमें नहीं हो सके थे। तो मेलन करते हैं हिंदू जो है जो पत्रिका है ये जी सुब्रमण्यम अर्यम अय्यर से रिलेटेड है। सुधारक जो है ये गोपाल कृष्ण गोखले का है। वॉइस ऑफ इंडिया ये दादा भाई नौरोजी का है और बंगाली जो है पत्रिका ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी से रिलेटेड है। निम्न में थे किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी? तो ये है आपकी भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ। इसके द्वारा जो आपका गवर्नर जनरल था वो कोई भी अध्यादेश जारी कर सकता था बिना परिषद की अनुमति के।
सुमेलन करना है। ये जो है चार नाम हैं और बिल्कुल सिमिलर से नाम आपको दिखाई देंगे, अगस्त घोषणा, अगस्त प्रस्ताव, अगस्त संकल्प और प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस। तो अगस्त घोषणा जो है ये मॉन्टेग्यू से जुड़ी हुई है, अगस्त प्रस्ताव ये लॉर्ड लिनलिथगो से जुड़ा हुआ है, अगस्त संकल्प महात्मा गांधी से संबंधित है और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस ये मोहम्मद अली जिन्ना से जुड़ा हुआ है। इससे जुड़ी अतिरिक्त जानकारी, भारत सचिव लॉर्ड मॉन्टेग्यू द्वारा बीस अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को ब्रिटेन की कॉमन सभा में एक प्रस्ताव पढ़ा गया, जिसमें भारत में प्रशासन की हर शाखा में भारतीयों को अधिक प्रतिनिधित्व देने की बात कही गई थी। इसे मॉन्टेग्यू घोषणा कहा गया था। मॉन्टेग्यू घोषणा को अगस्त घोषणा के नाम से भी जाना जाता है और उदारवादियों ने इसे भारत के मैग्ना कार्टा की संज्ञा भी दी थी। अब आता है अगस्त प्रस्ताव। अगस्त प्रस्ताव की घोषणा आठ अगस्त उन्नीस सौ चालीस ईस्वी को भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने करी थी। इन प्रस्तावों के द्वारा भारत में रहने वाले जितने भी अल्पसंख्यक थे उनको अधिकांशतः वे सारी चीजें प्राप्त हो गई थी जिनकी उन्हें अपेक्षा भी नहीं थी, उम्मीद भी नहीं थी। अगस्त प्रस्ताव के अंतर्गत ही सबसे पहले यह बात भी कही गई कि भारतीयों के लिए स्वयं का संविधान होना चाहिए। अब आता है अगस्त क्रांति। जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो इसी को अगस्त क्रांति या अगस्त संकल्प के नाम से जाना गया। इस आंदोलन का लक्ष्य था भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना। यह आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान काकोरी कांड के ठीक सत्रह साल बाद सत्रह साल बाद नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को गांधी जी के आह्वान में पूरे देश में एक साथ स्टार्ट किया गया था। भारत की स्वतंत्रता के पूर्व मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई की घोषणा से सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को कोलकाता में भीषण दंगे शुरू हो गए थे। इसे कलकत्ता दंगा या कलकत्ता का भीषण हत्याकांड भी कहते हैं। सीधी कार्रवाई मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग को तत्काल स्वीकार करने के लिए चलाया गया एक अभियान था। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? आगा खां जो थे ये मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष थे। तीस दिसंबर उन्नीस सौ छह को All India Muslim League A I M L, जिसे मुस्लिम लीग के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना ढाका, ब्रिटिश भारत जो कि अब बांग्लादेश में है, वहां पे हुई थी। पहले जो है विभाजन नहीं हुआ था तो उस टाइम पे जो है ढाका देखा जाए जो अब बांग्लादेश में जो कभी भारत का हिस्सा था वहां पर जो है इसकी स्थापना हुई थी। तीस दिसंबर उन्नीस सौ छह को लगभग तीन हज़ार प्रतिनिधियों ने ढाका में मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस के एक सम्मेलन में भाग लिया, जिसमें राजनीति पर प्रतिबंध हटा दिया गया और ए I am L बनाने के लिए एक प्रस्ताव लाया गया। यह नाम जो आप देख रहे हैं A I M L, All India Muslim League, ये जो नाम था ये ख्वाजा सर सलीमुल्लाह बहादुर द्वारा प्रस्तावित किया गया था और इसका जो अनुमोदन किया था वो हकीम अजमल खान के द्वारा किया गया था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ये भारत की पहली मुस्लिम राजनीतिक पार्टी थी और संस्थापकों की बात करें तो ख्वाजा सलीमुल्लाह, वकार उल मुल्क, सैयद अमीर अली, सैयद नबीबुल्लाह, खान बहादुर गुलाम, मुस्तफ़ा चौधरी, ये जो है इसके सम्मिलित संस्थापक सदस्यों में से थे। और लीग के पहले मानद अध्यक्ष थे सर सुल्तान मोहम्मद शाह, जिनको आगा खान भी कहा जाता है।
मोहम्मद अली जिन्ना जो थे ये लीग में उन्नीस सौ तेरह में शामिल हुए थे। और यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए कि मुस्लिम लीग के उद्देश्य क्या थे, तो उद्देश्यों में मुसलमान जो थे उनमें ब्रिटिश सरकार के प्रति वफादारी की भावना पैदा करना, मुसलमानों के राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना, उन्हें सरकार तक पहुंचाने का काम करना, मतलब नौकरियों में उनको जो है कंट्रीब्यूशन उनका दिलवाना, मुसलमानों के बीच में भारत के अन्य समुदायों के खिलाफ पूर्वाग्रह के उदय को रोकने का काम करना। लीग को चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भंग कर दिया गया था। इतनी सारी जानकारी आपको मुस्लिम लीग की यहाँ से मिल जाती है। पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो बाल गंगाधर तिलक थे। उन्होंने कोल्हापुर रियासत के महाराजा के प्रति अपमानजनक व्यवहार करने के कारण अंग्रेजों की आलोचना करी थी और तिलक ने अपनी अभिव्यक्ति जो करी थी इस चीज़ की, वो मराठा और केसरी नामक जो उनके पत्र थे उनके माध्यम से करी थी। सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन हुआ? राजेंद्र प्रसाद हुए, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तीस के हरिपुरा और उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी कांग्रेस की अध्यक्षता जो की थी वो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। उन्नीस सौ उनतालीस में गांधी जी द्वारा समर्थित उम्मीदवार पट्टाभी सीतारमैया को हराने के कारण बोस को कांग्रेस कार्यकारिणी में काफी विरोधों का सामना करना पड़ा था और इसी के कारण उन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष पद और सदस्यता से क्या दे दिया था? त्यागपत्र दे दिया था। त्यागपत्र के बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है अध्यक्ष बनाया गया था। आजाद हिंद फौज का विचार सबसे पहले किसने सुझाया था? तो कैप्टन मोहन सिंह। आजाद हिंद फौज या इंडियन नेशनल आर्मी का गठन उन्नीस सौ बयालीस में किया गया था। अट्ठाईस तीस मार्च उन्नीस सौ बयालीस को टोक्यो, जो कि जापान की राजधानी है, उसमें रह रहे जितने भी भारतीय थे उनमें से एक प्रमुख थे रासबिहारी बोस। इन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी या आज़ाद हिंद फौज के गठन पर विचार करने के लिए एक सम्मेलन बुलाया था। कैप्टन मोहन सिंह, रासबिहारी बोस और निरंजन सिंह गिल के सहयोग से इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया गया था। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सबसे पहले किसके मन में आया? मोहन सिंह के मन में आया। और इसी बीच विदेशों में रह रहे भारतीयों के लिए इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना भी की, जिसका प्रथम सम्मेलन हुआ था जून उन्नीस सौ बयालीस में, कहाँ पे? बैंकॉक में। आज़ाद हिंद फौज के प्रतीक चिन्ह के लिए झंडे पर दहाड़ते हुए बाघ का चित्र बना होता था, ठीक है। इसके अतिरिक्त फौज की ब्रिगेड को अलग अलग नाम भी दिए गए थे, Mahatma Gandhi brigade, Abul Kalam Azad brigade, Jawaharlal Nehru brigade, Subhash Chandra Bose brigade, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस ब्रिगेड के जो सेनापति थे वो थे शाहनवाज खान, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस ने सैनिकों का आह्वान करते हुए कहा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ये नारा जो है उन्हीं का है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय निम्नांकित में से किसने कांग्रेस रेडियो का प्रशासन किया था? तो ये थे उषा मेहता। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव और आधा पार्वती, ये किसका प्रतीक है? तो आधा शिव और आधे पार्वती जो है वो देव और उसकी शक्ति का योग, इस चीज का प्रतीक माने जाते हैं। भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर किस शैली में बने हुए हैं? तो भुवनेश्वर और पुरी के मंदिर जो है वो नागर शैली में बने हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर जो शैलियों की बात हो रही है, तो चाहे नागर शैली हो, द्रविड़ शैली हो, बेसर शैली हो, इन सभी को जो है मैं यहाँ आपको विस्तार में बताने वाला हूँ। इनसे जुड़े हुए मंदिरों के बारे में ही बात करेंगे।
तो जो सबसे पहली शैली है आपकी नागर शैली। इस शैली का प्रसार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वतमाला तक देखा जा सकता है। नागर शैली का जो क्षेत्र है उत्तर भारत में नर्मदा नदी के उत्तरी क्षेत्र तक है, परंतु यह कहीं कहीं अपनी सीमाओं से भी आगे जो है फैल गई है। शिल्प शास्त्र के अनुसार नागर शैली के जो मंदिर होते हैं उनके आठ प्रमुख हिस्से माने जाते हैं। मूल आधार, मूल आधार वो होता है जिस पर पूरा जो भवन होता है, पूरी बिल्डिंग होती है, वो खड़ी होती है। इसके बाद में दूसरा आता है मसूरक, ये है नींव और दीवारों के बीच का हिस्सा। जंघा, दीवारें जो होती हैं, विशेष करके जो अंदर मंदिर के अंदर जो गर्भगृह होता है उसकी जो दीवारें होती हैं उसको हम जंघा कहते हैं। कपोत कार्नेस को कहा जाता है। शिखर आप जानते हैं चोटी, मंदिर का शीर्ष भाग अथवा गर्भगृह का ऊपरी भाग। ग्रीवा गर्दन, ठीक है, शिखर का जो ऊपर वाला हिस्सा होता है उसको ग्रीवा कहा जाता है। वर्तुलाकार आमलक, ये शिखर के शीर्ष पर कलश के जो नीचे का हिस्सा होता है वो वर्तुलाकार आमलक कहलाता है। और कलश जो होता है वो शिखर के सबसे ऊपर वाले हिस्से को कहते हैं। इस शैली के मंदिर मुख्यतः मध्य भारत में पाए जाते हैं और कुछ प्रमुख मंदिरों के नाम आप यहाँ पे देख पाएंगे। कंदरिया महादेव मंदिर ये खजुराहो में है, लिंगराज मंदिर ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है, जगन्नाथ मंदिर ये पुरी में है और कोणार्क का सूर्य मंदिर ये जो है आपका कोणार्क उड़ीसा में है, ठीक है। मुक्तेश्वर मंदिर उड़ीसा, खजुराहो के मंदिर मध्य प्रदेश, दिलवाड़ा के मंदिर माउंट आबू पर्वत राजस्थान, सोमनाथ मंदिर सोमनाथ गुजरात। ये सारे मंदिर जिनके नाम आपने देख रहे हैं ये सारे नागर शैली में बने हुए मंदिर हैं। इसके बाद में दूसरी शैली आती है आपकी द्रविड़ शैली। ये दक्षिण भारतीय हिंदू स्थापत्य कला की तीन प्रमुख श्रेणियों में से एक शैली है। यह शैली दक्षिण भारत में विकसित होने के कारण द्रविड़ शैली कहलाती है। तमिलनाडु और उसके निकटवर्ती क्षेत्रों के अधिकांश जो मंदिर हैं वो इसी श्रेणी के बने हुए हैं। इस शैली में मंदिर का जो आधार होता है, नीचे वाला हिस्सा जो होता है वो वर्गाकार होता है, चौकोर, ठीक है। गर्भगृह के ऊपर का शिखर भाग जो होता है वो प्रिज्म जैसे आकार का होता है या पिरामिड नुमा होता है, नुकीला होता है, जिसमें क्षैतिज विभाजन के लिए अनेक मंजिलें होती हैं। शिखर के शीर्ष भाग पर आमलक व कलश की जगह स्तूप बने होते हैं, स्तूपिका होती हैं छोटी छोटी। इस शैली के मंदिरों की प्रमुख विशेषता यह है कि ये काफी ऊंचे होते हैं और विशाल प्रांगण से घिरे हुए होते हैं। प्रांगण में छोटे बड़े अनेक मंदिर होते हैं, अनेक कक्ष होते हैं, कमरे होते हैं, जलकुंड होते हैं। परिसर में कल्याणी या पुष्करणी के रूप में एक जलाशय भी पाया जाता है। और प्रांगण का जो मुख्य प्रवेश द्वार होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, याद रखिएगा। प्रांगण का जो मुख्य प्रवेश द्वार है उसको कहते हैं गोपुरम, जहां से एंट्री होती है। प्राय मंदिर प्रांगण में विशाल दीप स्तंभ व ध्वज स्तंभ का भी विधान या जो है प्रोसेस यहाँ पर देखने को मिलता है।
अब तंजौर का भव्य शिव मंदिर, जिसे राज राजेश्वर या बृहदेश्वर मंदिर कहा जाता है, ये द्रविड़ शैली में निर्मित राज राजा चोल द्वारा एक हज़ार नौ के आसपास पूरा किया गया था और यह भारत में मौजूद सभी मंदिरों में सबसे विशाल और सबसे ऊंचा है, जो कि किसके हैं? द्रविड़ शैली के हैं। दक्षिण में अन्य प्रसिद्ध मंदिर द्रविड़ मंदिर जो है वो है आपका तिरुवन्नामलाई, तमिलनाडु में एक अन्नामलाइयार मंदिर है, इसके अलावा मीनाक्षी मंदिर है मदुरई में, ठीक है। तमिलनाडु में जो है ऐरावतेश्वर मंदिर है। ये सारे जो है द्रविड़ शैली से जुड़े हुए मंदिर हैं। इसके बाद में आती है आपकी बेसर शैली। तो बेसर शैली को हम मानते हैं, जो दो शैलियां आपने अभी तक पढ़ी, नागर शैली और द्रविड़ शैली, इन दोनों का जो मिक्स्ड फॉर्म है वो बेसर शैली कहा जाता है। यह विन्यास में द्रविड़ शैली जैसा और रूप में जो मंदिरों का जो टाइप होता है, देखने में जो मंदिर दिखाई देते हैं उसमें नागर जैसा लगता है। इस शैली के मंदिर विंध्य पर्वतमाला से कृष्णा नदी के बीच में निर्मित हैं। जैसे अगर उदाहरणों में बात की जाए तो कर्नाटक के चालुक्य मंदिर बेसर शैली के माने जा सकते हैं। चालुक्यों ने ही मिश्रित बेसर शैली को जो है प्रमोट किया था। निम्न में भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं की जाती है, इसका निर्वाचन होता है, ठीक है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है और इस निर्वाचक मंडल में कौन कौन होता है? लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, ठीक है। जबकि राज्यपाल, प्रधानमंत्री, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति क्रमशः संविधान के अनुच्छेद एक सौ पचपन, एक सौ पचपन में राज्यपाल की नियुक्ति है राष्ट्रपति के द्वारा, चौहत्तर में प्रधानमंत्री की नियुक्ति है, तीन सौ चौबीस में मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति है और ये तीनों ही नियुक्तियां राष्ट्रपति के द्वारा की जाती हैं। आपसे पूछा जा सकता है, मैंने यहाँ पर सारी नियुक्तियों को लिख दिया है जो जो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती हैं। तो प्रधानमंत्री हो गया, मंत्री परिषद के जो अन्य मंत्री हैं उनकी नियुक्ति हो गई, भारत का महान्यायवादी हो गया, नियंत्रक महालेखा परीक्षक हो गया, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, राज्यों के राज्यपाल, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, UPSC के अध्यक्ष और उसके सदस्य, वित्त आयोग के अध्यक्ष, मुख्य तथा अन्य आयुक्त, तीनों सेनाओं के सेना अध्यक्षों की नियुक्ति और सेवानिवृत्त होने के बाद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इनकी नियुक्ति, सभी लोगों की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। सेवानिवृत्त होने के बाद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वकालत कर सकते हैं। कहाँ कहाँ पर ये वकालत कर सकते हैं रिटायर होने के बाद में? तो इनको यह प्रतिबंध होता है, ये किसी भी न्यायालय में जाकर के वकालत नहीं कर सकते हैं। लोकसभा का सचिवालय सीधे किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो ये लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा नियंत्रित होता है। अब लोकसभा अध्यक्ष से जुड़ी हुई जानकारी देखते हैं। भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का जो पद था वो भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, जिसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है, इसके प्रावधानों के अंतर्गत किया गया था। उस समय जो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते थे उनको प्रेसिडेंट और डिप्टी प्रेसिडेंट के नाम से जाना जाता था। ये प्रथा जो थी उन्नीस सौ सैंतालीस तक चलती रही थी।
फिर भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के अंतर्गत प्रेसिडेंट और डिप्टी प्रेसिडेंट के नामों को बदल दिया गया था और फिर ये इन्हें अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का नाम दे दिया गया था। सामान्यतः जो दल सत्ता में होता है उसी के सदस्य को अध्यक्ष चुना जाता है। यह प्रक्रिया एक परंपरा के रूप में विकसित हुई है जिसके अंतर्गत सत्तारूढ़ दल सदन में अन्य दलों और समूहों के नेताओं के साथ अनौपचारिक परामर्श के बाद अपने उम्मीदवार को नामित करता है। अध्यक्ष अपने चुनाव की तारीख से अगली लोकसभा की पहली बैठक के ठीक पहले तक, मतलब इसकी जो अवधि है इसको पांच साल मान सकते हैं, यहाँ तक पद धारण करता है। संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। अध्यक्ष पहली बार में मत नहीं देता, लेकिन लेकिन अगर किसी मामले पर ऐसी सिचुएशन पैदा हो जाती है कि दोनों पक्ष और विपक्ष के मत जो है वो बराबर हो जाते हैं और निर्णायक मत देने की बात आती है तो लोकसभा अध्यक्ष जो है वो अपने मत का प्रयोग करता है। ठीक है। और वह किसी विधेयक के धन विधेयक होने या नहीं होने का फैसला करता है। धन विधेयक कोई विधेयक है या नहीं है तो उसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष को होता है और वो अंतिम होता है। सदस्यों की अयोग्यता दसवीं अनुसूची के प्रावधानों के तहत जो दल बदल के आधार पर उत्पन्न होने वाली लोकसभा के किसी सदस्य की अयोग्यता का जो प्रश्न होता है उस पर निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। निम्न में से किस मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम संविधान के मौलिक लक्षण का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? तो यह है केशवानंद बनाम केरल राज्य, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर। ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने जो है तेरह सदस्यों की, तेरह न्यायाधीशों की जो पीठ थी, उन्होंने अपनी संवैधानिक रुख में संशोधन करते हुए ये कहा कि संविधान संशोधन के अधिकार पर एकमात्र प्रतिबंध यह है कि आप संशोधन कर सकते हैं, लेकिन उस संशोधन से संविधान का जो मूल ढांचा है उसको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को चीफ जस्टिस सर्वमित्र सीकरी, ये जो है इस वाद के प्रमुख न्यायाधीश थे और उच्चतम न्यायालय के बारह अन्य न्यायाधीशों ने न्यायिक इतिहास का यह सबसे महत्वपूर्ण निर्णय दिया था। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं के स्थापित एवं संचालित करने के अधिकार को संरक्षण देता है? तो आर्टिकल थर्टी है। ठीक है, अब वैसे तो इन सारे अनुच्छेदों के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं, फिर थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया, देख लीजिए हल्का सा कि अनुच्छेद उन्नीस जो है ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित है। छब्बीस जो है ये धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता के बारे में प्रावधान करता है। अनुच्छेद उनतीस जो है ये अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण से संबंधित है। डिटेल में इसके बारे में हम पहली वीडियोस में देख चुके हैं। निम्न में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत प्रवर्तित किए जा सकते हैं? तो अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत जो है वो प्रवर्तित किए जाने वाले अधिकार हैं आपके फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार। ठीक है, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत जो न्यायालय होता है वो पांच प्रकार की रिटें जारी करता है। खास करके अगर बात करें हम सर्वोच्च न्यायालय की, तो सर्वोच्च न्यायालय को जो रिट जारी करने का अधिकार होता है मौलिक अधिकारों के संबंध में अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत होता है। पांच प्रकार की रिटें होती हैं, कौन कौन सी होती हैं पहली वीडियोज में डिटेल में इसके बारे में पढ़ा जा चुका है, तो यहाँ पर हम विस्तार में नहीं जाएंगे।
भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो ये साधारण विधेयक के संबंध में होती है, ठीक है। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक साधारण विधेयकों के संबंध में मत भिन्नता की स्थिति में आहूत की जा सकती है, ठीक है। और ऐसी किसी भी आहूत बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। और इस संयुक्त बैठक का प्रावधान आर्टिकल एक सौ आठ में दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद ने विभिन्न राज्यों से प्रावधान का उल्लेख किया गया है? मतलब विशेष राज्यों के प्रावधान, जो कुछ स्पेशल स्टेट्स होते हैं ना, विभिन्न लिख गया है गलती से यहाँ पे। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में कुछ विशेष राज्यों के प्रावधान के संबंध में उल्लेख है? तो आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर, ठीक है। जैसे बात करेंगे आर्टिकल तीन सौ सत्तर, ये तो खत्म ही हो गया अब। जम्मू कश्मीर में स्थायी अस्थायी उपबंध जो थे उनसे संबंधित था। और आर्टिकल तीन सौ बहत्तर में क्या है? तत्समय प्रवर्तित विधियों या कानूनों की विधिमान्यता से संबंधित कोई प्रावधान है उसको शामिल किया जाता है तीन सौ बहत्तर में। अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर में राज्य सूची के जितने भी विषय होते हैं उन पर कानून बनाने की संसद की जो स्थायी शक्ति होती है उसका उपबंध किया गया है। आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर में मणिपुर, सिक्किम, आंध्र प्रदेश, नागालैंड, असम, महाराष्ट्र, गुजरात, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा से जुड़े हुए उपबंधों को शामिल किया जाता है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? तो गैस जो है वो संघीय सूची का विषय नहीं है, बाकी बैंकिंग, बीमा, जनगणना ये सभी संघ सूची के विषय हैं। संघ सूची में मूल रूप से विषय जो थे वो सतानवे थे, वर्तमान में यहाँ पर जो विषयों की संख्या है वो सौ है। संघ सूची के प्रमुख विषय जो हैं वो आप यहाँ से देख लीजिए। वैसे तो बहुत सारे विषय, सौ के नाम तो यहाँ पर लिख नहीं सकते, लेकिन कुछ प्रमुख जो हैं वो अक्सर एग्जाम में आ जाते हैं, जैसे रेडियो से संबंधित मामले, टेलीविजन, ठीक है, कम्युनिकेशन से जुड़ी हुई चीज़ें जो हैं, इसके अलावा डाकघर, बचत बैंक, शेयर बाजार, बैंकिंग, बीमा, रक्षा, रेलवे, जनगणना और निगम कर, ये सारे जो है केंद्र सूची के अंतर्गत आते हैं, संघ सूची के अंतर्गत आते हैं। भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या मतलब है? भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत जो है अपना मुखिया भारत की जनता के द्वारा चुना जाता है और यहाँ पर राजाशाही शासन नहीं चलता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो है भारत क्या है, गणतंत्र है। भारतीय संविधान के बड़े होने का क्या कारण है? बड़े होने का कारण देखिए यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो सकती है, ठीक है। एक तो हमारा संविधान इसलिए भी बड़ा है क्योंकि हमारे देश के संविधान में बहुत सारे देशों के संविधानों से उपबंध जो है वो उधार ग्रहण किए गए हैं, लिए गए हैं, ठीक है। ये भी इसके बड़े होने के कारण है। लेकिन सबसे जो कह सकते हैं ना बेस्ट कारण जो है वो ये है कि इसमें केंद्र के शासन के बारे में और राज्य सरकार के शासन के बारे में अलग अलग जो है इसका उपबंध जो है वो दिए गए हैं। यानी संघ सरकार जो होती है और राज्य सरकार, दोनों प्रकार की सरकारों का जो है इसमें संविधान में जो है उल्लेख किया गया है और उनसे जुड़े हुए उपबंध जो है वो बताए गए हैं, ठीक है। कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे आपको कुछ राज्य दे रखे हैं, उनकी लोकसभा सीटें हैं। तो यहाँ से देखेंगे तो आंध्र प्रदेश में बयालीस हैं लोकसभा सीटें, असम में लोकसभा सीटों की संख्या तेरह नहीं है, चौदह है, तो ये गलत है। और जो है पंजाब में तेरह सीटें हैं लोकसभा की और पश्चिम बंगाल में जो है बयालीस सीटें हैं।
किसी भारतीय राज्य के राज्यपाल संबंधित निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो राज्यपाल से जुड़ी हुई कथन है, यहाँ पे आपको देखना है। यदि संबंधित राज्य की व्यवस्थापिका उसे पद से हटाए जाने का प्रस्ताव स्वीकार करती है तो वह पदावधि से पूर्व भी पद मुक्त किया जा सकता है। तो यही जो है सत्य नहीं है, ठीक है, यही जो है सत्य नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी आपने देखा था, मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो राज्यपाल जो है वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। राष्ट्रपति के द्वारा जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है और व्यवस्थापिका जो है उसे पद से हटाए जाने का प्रस्ताव जो है वो नहीं ला सकती है, ठीक है। तो ये जो है ऑप्शन आपका सही हो जाता है यहाँ से। वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, ये बात तो सही है, बिल्कुल अभी बता ही रहते हैं। और एक से अधिक राज्यों में भी राज्यपाल उसको नियुक्त किया जा सकता है। एक व्यक्ति को एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाया जा सकता है और वह पांच वर्ष तक या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर बना रहता है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ पचपन द्वारा जो है राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं सभी अधिकार आते हैं, ठीक है, चाहे वो संवैधानिक अधिकार हो, सांविधिक अधिकार हो, मौलिक अधिकार हो, सारे जो हैं परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है? तो आपको यहीं से वैसे ही कॉमन सेंस से अंदाजा लगा सकते हैं कि सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजातियां जो हैं वो मध्य प्रदेश में, तो यहीं से जो है सर्वाधिक सदस्य आते हैं। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्न में से किसका उल्लेख है? तो रेलवे पुलिस जो है ये राज्य सूची का विषय है। बाकी जो एजुकेशन हो गया, विद्युत हो गया, वन जो हो गया, ये जो है समवर्ती सूची के विषय हैं, ठीक है। सारे शिक्षा, विद्युत और वन, ये तीनों समवर्ती सूची के विषय हैं। रेलवे पुलिस राज्य सूची का विषय है। राज्य सूची में अब वर्तमान में इकसठ विषय हैं और इससे पहले इसमें छियासठ विषय थे। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जो हुआ था उसने क्या किया, पांच विषयों को राज्य सूची से हटा करके समवर्ती सूची में डाल दिया। और वो पांच विषय कौन कौन से थे? शिक्षा से जुड़े मामले, जंगल या वनों से जुड़े हुए मामले, जंगली जानवर और पक्षियों का संरक्षण, वजन और उपाय, इसके अलावा न्याय का प्रशासन, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों को छोड़कर सभी न्यायालयों का जो गठन और संगठन है वो भी जो है समवर्ती सूची के अंतर्गत डाल दिया गया, ठीक है। <clears throat> राज्य सूची के कुछ प्रमुख विषय हैं जैसे सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता, अस्पताल, औषधालय, सट्टा और जुआ, ये जो है राज्य सूची के प्रमुख विषयों के अंतर्गत माने जाते हैं, ठीक है। <clears throat> समवर्ती सूची की जब बात करते हैं तो इसके अंतर्गत बावन विषयों की गणना की गई है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। समवर्ती सूची में उल्लिखित विषयों पर केंद्र और राज्य दोनों ही सरकारें कानून बना सकती हैं। और विषयों की बात करें तो शिक्षा, जंगल, ट्रेड यूनियन, शादी, दत्तक ग्रहण, उत्तराधिकार, ये सभी जो हैं समवर्ती सूची के विषय हैं।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद इक्कीस जो है ये विदेश यात्रा को संरक्षण प्रदान करता है। संविधान में ये जो संरक्षण है अनुच्छेद इक्कीस के तहत जो दिया गया है, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा सतवंत सिंह बनाम असिस्टेंट पासपोर्ट अफसर नई दिल्ली का जो वाद हुआ था उसमें न्यायालय के द्वारा जो निर्णय दिया गया था उसके अनुसार ये जो है संरक्षण दिया गया है, ठीक है। जम्मू कश्मीर एवं जम्मू कश्मीर का जो एक सदर ए रियासत पदनाम था उसको बदल करके राज्यपाल कब किया गया था? तो ये किया गया था आपका नाइनटीन सिक्सटी फाइव में। निम्न में से कौन राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है? एकांतिक शक्ति मतलब इकलौती शक्ति जो उसके पास है, बाकी किसी के पास नहीं है, लोकसभा के पास नहीं है, ठीक है। <clears throat> तो नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन केवल राज्यसभा कर सकती है। इसके अलावा भी जो है कुछ अन्य शक्तियां दी गई हैं राज्यसभा को, उनको देख लेते हैं। राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन आता है। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बारह में वर्णित है कि संसद को यह शक्ति है कि वह संघ और राज्यों के लिए सम्मिलित एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के लिए उपबंध बना सकती है, कानून बना सकती है। यदि राज्यसभा ने उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों के द्वारा कोई संकल्प पारित करके यह घोषित कर दिया है कि राष्ट्रीय हित में ऐसा करना आवश्यक है और जरूरी है, तो वह क्या कर सकती है, नई अखिल राष्ट्रीय सेवाओं का आयोजन जो है कर सकती है। इसी प्रकार राज्यसभा को अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के विषयों पर केंद्र द्वारा अस्थायी विधान बनाने की अनुमति देने की शक्ति है। इस प्रकार दोनों विषयों में संविधान को राज्यसभा की विशेष जो है शक्तियां प्रदान करी हैं। जैसे पहला तो है नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन और दूसरा है आर्टिकल दो सौ उनचास के अनुसार अगर कोई विषय है वो राज्य सूची का है उस पर केंद्र सरकार जो है कानून बना सकती है, लेकिन वो कानून कैसा होगा, अस्थायी होगा, ठीक है। अस्थायी कानून बनाने की शक्ति राज्यसभा की किस पर, राज्य सूची के विषय पर। तो वो किसको दी, किस अनुच्छेद के तहत दी गई है, दो सौ उनचास के तहत दी गई है। मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराई राजन मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप निम्न में से किस मौलिक अधिकार को संशोधित किया गया? तो वो था भेदभाव के विरुद्ध अधिकार। अब ये जो वाद था चंपकम दोराई राजन बनाम मद्रास राज्य, ये उन्नीस सौ इक्यावन में जो है आया था। तो ये इसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया उसको देख लेते हैं। सर्वप्रथम ये विवाद सामने आया कि मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्वों में से किसे सर्वोच्चता दी है, कौन इंपॉर्टेंट है। तो न्यायालय ने इस संबंध में यह निर्णय दिया था कि मौलिक अधिकार प्राथमिक हैं और निदेशक तत्व जो हैं वो सहायक के रूप में हैं, अतः मौलिक अधिकार सर्वोच्च हैं। तो इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि चंपकम दोराई राजन बनाम मद्रास राज्यवाद में उन्नीस सौ इक्यावन में जो हुआ था, सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया था कि जो नीति निदेशक तत्व हैं वो जो है प्राथमिक जो मौलिक अधिकार हमारे हैं उन मौलिक अधिकारों के ऊपर उनको नहीं रखा जा सकता है। ठीक है, तो वरीयता किसको दी गई थी यहाँ पर? मौलिक अधिकारों को। डी पी एस पी को केवल तभी लागू किया जा सकता है, डी पी एस पी मतलब निदेशक तत्व को तभी लागू किया जा सकता है जब तक के भाग तीन के तहत मौलिक अधिकारों का कोई उल्लंघन न हो। अगर डी पी एस पी का कोई प्रावधान मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कर रहा है तो डी पी एस पी को लागू नहीं किया जा सकता। यानी वरीयता किसको दी गई है? मौलिक अधिकारों को दी गई है। किसके ऊपर? डी पी एस पी के ऊपर। अब इस मामले के बारे में कुछ जानकारी देखते हैं। उन्नीस सौ पचास में मद्रास में कॉलेज प्रवेश के लिए कोटा प्रणाली थी। राज्य द्वारा चार चिकित्सा संस्थानों और चार इंजीनियरिंग कॉलेजों का समर्थन किया गया था। सीटें जो थीं चौदह थीं। चौदह सीटों के लिए गैर ब्राह्मणों को छह सीटें आवंटित की गई थी जो ब्राह्मण नहीं थे। पिछड़ी जातियों को दो सीटें और ब्राह्मणों के लिए दो सीटें, हरिजनों के लिए दो सीटें, एंग्लो इंडियन और भारतीय ईसाइयों के लिए एक और मुसलमानों के लिए एक एक सीट आवंटित की गई थी। तो एक महिला थी श्रीमती चंपकम दोराई राजन, जो कि एक ब्राह्मण थी। इन्होंने अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत मद्रास उच्च न्यायालय में एक मुकदमा दायर किया, जिसमें यह आरोप लगाया गया कि कॉलेज में जो प्रवेश के उसके मूल अधिकार हैं उनका उल्लंघन किया गया है। ठीक है, उसने कहा कि उसे अच्छे ग्रेड के बावजूद वह मेडिकल कॉलेज में प्रवेश पाने में असमर्थ थी। तो इस मामले में जो है ये जो बात जिसके बारे में हम बात कर रहे थे तो ये इसी से रिलेटेड है। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार कहाँ पाया जाता है? तो राज्य के नीति निदेशक तत्वों में। तारों के कारण घटित आकाशीय परिघटना कौन सी है? तो ब्लैक होल की जो घटना होती है, कृष्णिका क्षेत्र की घटना जो होती है वो तारों के कारण घटित होती है। ब्लैक होल को देखा नहीं जा सकता क्योंकि इससे प्रकाश का भी पलायन नहीं हो सकता, प्रकाश भी इससे नहीं गुजर सकता। ब्लैक होल के बारे में सबसे पहले अपने विचार प्रोफेसर जॉन मिचेल ने सत्रह सौ तिरासी में प्रकट करे थे। वायुमंडल में जो ओजोन परतें होती हैं वो क्या करती हैं? जो भी अल्ट्रावायलेट विकिरण आता है, रेडिएशन आता है पृथ्वी पर, उससे जो है लोगों की रक्षा करती हैं। ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? समताप मंडल में पाई जाती है। यह सामान्यतः समताप मंडल के निचले भाग में पंद्रह किलोमीटर से पैंतीस किलोमीटर के बीच में पाई जाती है, जो यहाँ पर ओजोन गैस का मंडल होता है। इसकी ऊपरी सीमा लगभग पचपन किलोमीटर तक बताई जाती है। वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? चंद्रशेखर सीमा कहलाती है। एस चंद्रशेखर भारतीय मूल के खगोल भौतिकविद थे, जिन्होंने सफेद बौने तारे, जिन्हें व्हाइट ड्वार्फ कहते हैं, उनकी जीवन अवस्था के विषय में एक सिद्धांत दिया था। इसके अनुसार सफेद बौने तारों के द्रव्यमान की ऊपरी सीमा और द्रव्यमान का एक पॉइंट चार चार गुना है, इसी को चंद्रशेखर सीमा कहा जाता है। अब एक है एडिंगटन चमक या एडिंगटन सीमा। ये क्या होती है? यह वह अधिकतम चमक है जो एक पिंड जैसे कोई तारा हो सकता है वो प्राप्त कर सकता है। किसी तारे द्वारा प्राप्त की जा से जा सकने वाली अधिकतम चमक जो होती है, ठीक है, वो क्या कहलाती है? एडिंगटन सीमा कहलाती है, एडिंगटन चमक कहलाती है।
वायुमंडल अधिकांश ऊष्मा परोक्ष रूप से सूर्य से और प्रत्यक्ष रूप से धरातल से प्राप्त करता है, ये कथन है। कारण है पृथ्वी के धरातल पर सौर लघु तरंगें पार्थिव ऊर्जा की लंबी तरंगों में बदल जाती हैं। तो इसका जो कथन है और कारण है दोनों ही सही हैं और इसकी सही व्याख्या भी कर रहा है। ज्योग्राफी मैंने आपको एक टॉपिक पढ़ाया था ऊष्मा बजट, अगर आपने एन सी ई आर टी की मेरी वीडियो देखी होंगी तो ऊष्मा बजट में मैंने सारी चीज़ें बताई थी, किस तरीके से आता है प्रकाश, किस तरीके से जो है वो परावर्तित होकर के ऊपर की तरफ लौटता है, पृथ्वी का वायुमंडल जो है वो किस प्रकार के प्रकाश से जो है गर्म होता है, ठीक है, पृथ्वी किस प्रकार के प्रकाश से गर्म होती है, तो सारी चीज़ों के बारे में बड़े विस्तार से चर्चा करी थी। इसके बाद में आता है ग्लोब पर दो स्थानों के बीच में न्यूनतम दूरी जो होती है वो कहाँ पे होती है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पे होती है, ठीक है, एक सौ अस्सी डिग्री जो अपनी देशांतर रेखा होती है। उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति के समय बारह घंटे का दिन होगा, कहाँ पे होगा? ये विषुवत रेखा पे होता है। ओजोन परत कहाँ पे है? समताप मंडल में है। पृथ्वी के निकटतम दूरी पर ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह जो है ये पृथ्वी के निकट है। अगर आपसे पूछा जाए कि सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है तो वो बुध है, ठीक है। पृथ्वी से अन्य ग्रहों की दूरी का जो आरोही क्रम है वो इस तरीके से है, ये पृथ्वी से ग्रहों की दूरी का बढ़ता हुआ क्रम है। सबसे निकट है शुक्र, उससे दूर फिर जाते हैं थोड़ा मंगल, फिर बुध, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर सबसे दूर है आपका वरुण। मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के समय सूर्य का उन्नतांश कोण जो होता है वो कितना होता है? छियासठ पॉइंट पाँच डिग्री, ठीक है, छियासठ पॉइंट पाँच डिग्री। अगर आपसे पूछा जाए कर्क, ये तो कर्क रेखा पर है, अगर आपसे पूछा जाए मकर रेखा पर कितना होता है तो साढ़े तेईस डिग्री होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, सुमेलन से जुड़ा हुआ है, पर्यटन स्थल है वो कहाँ कहाँ पे हैं, ये पहले से ही मैच है। गुलमर्ग ये जम्मू कश्मीर में है, हिमाचल प्रदेश में कसौली है, उदवाड़ा जो है ये गुजरात में है और पॉइंट कैलीमोर ये तमिलनाडु में है। ऋतु प्रवास कौन सी जनजाति करती है? तो ये भूटिया जो लोग होते हैं, जो मुख्य रूप से उत्तराखंड में पाई जाने वाली एक जनजाति है, जिनका प्रमुख पशुचारण होता है, व्यवसाय जो है इनका, तो ये जो है ऋतु प्रवास करते हैं। जौनसारी जनजाति ये मुख्यतः भारत में उत्तराखंड राज्य के देहरादून जिले के चकराता, कालसी और त्यूड़ी तहसील में निवास करती है। थारू और बुक्सा जनजाति उत्तर प्रदेश के जो तराई क्षेत्र के हिस्से हैं वहां पे पाई जाती है। वेम्बनाड झील ये कहाँ पे है? ये केरल में है, ठीक है। और जितने भी यहाँ पर स्टेट्स के नाम दे रखे हैं उनसे जुड़ी हुई झीलों को भी मैंने यहाँ पर ऐड ऑन किया है। जैसे आंध्र प्रदेश की झीलें हैं तो आपकी कोलेरू, पुलीकट, कंबम, हुसैन सागर झील, दुर्गम, चेरेबू झील और आपका मैलावरम झील, औक झील, तातीपुड़ी जलाशय और श्रीशैलम झील। आंध्र प्रदेश की जो पुलीकट झील है ये चिल्का झील के बाद में विश्व की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है। और पुलीकट झील एक चीज़ और है इससे जुड़ा हुआ कि पुलीकट झील का कुछ हिस्सा आंध्र प्रदेश में है और कुछ हिस्सा इसका तमिलनाडु में भी है, लेकिन ज़्यादातर हिस्सा इसका आंध्र प्रदेश में पड़ता है, इसी वजह से इसकी अवस्थिति आंध्र प्रदेश में मानी जाती है। केरल की प्रमुख झीलें देखें तो अष्टमुडी झील, वेम्बनाड झील, पेरियार झील, पुक्कोड झील, वेल्लियानी झील और परावूर झील, ये सारी केरल की झीलें हैं।
उड़ीसा की झीलें देखें तो चिल्का झील हो गई आपकी, अंशुपा झील, हीराकुंड बांध के द्वारा जो झील बनाई गई है, इंद्रावती डैम झील, कोलाब डैम झील, पटा झील, अपर जोंक झील, रेंगाली झील, सरोदा जलाशय और कांजिया झील, ये सारी उड़ीसा की झीलें हैं, ठीक है। बरमूडा ट्रायंगल जो है ये कहाँ पे है? ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है। बरमूडा त्रिभुज उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर में अवस्थित एक त्रिकोणीय सामुद्रिक स्थिति है। इसमें यू एस ए के दक्षिणी फ्लोरिडा में स्थित मियामी नामक स्थान, प्यूर्टो रिको और बरमूडा, इन तीनों को शामिल किया जाता है। सम्मिलित रूप से इनको बरमूडा ट्रायंगल कहा जाता है। डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी ये कहाँ पे है? ये इंडिया के कलकत्ता में है, ठीक है। डायमंड हार्बर जो है ये भारत के पश्चिम बंगाल राज्य के दक्षिण चौबीस परगना, ठीक है, चौबीस परगना एक जिला है, वहां पर स्थित है। ये हुगली नदी के मुहाने के पास में बसा हुआ है और यहाँ पर ही यह नदी बंगाल की खाड़ी में मिलती है। एक छोटा सा नगर सप्ताहांत में एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल बन जाता है डायमंड हार्बर जो है, और यहाँ ब्रिटिश राज्य के समय का एक विशाल पत्तन बना हुआ है। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? चेन्नई जो है भारत का सबसे गहरा पत्तन नहीं है, ये जो है कृत्रिम पत्तन है, जबकि कोचीन जो है ये प्राकृतिक पत्तन है। जवाहरलाल नेहरू पत्तन ये एक मशीनीकृत पत्तन है और कांडला को ज्वारीय पत्तन के रूप में जाना जाता है, ठीक है। संसार का सबसे आर्द्रतम स्थान कौन सा है? मासिनराम जो कि मेघालय में है। सुमेलित हैं देश और राजधानियां। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है, तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे है, तंजानिया की डोडोमा है और स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है, ठीक है। विश्व में लौह अयस्क के तीन अग्रणी उत्पादक देश कौन से थे? तो ये जो क्वेश्चन जिस टाइम पे पूछा गया था उस टाइम पर अलग कहानी थी, वो हमको नहीं देखनी है। वर्तमान समय में जो लौह अयस्क के तीन अग्रणी उत्पादक देश हैं वो हैं, सबसे जो है बड़ा उत्पादक देश आपका ऑस्ट्रेलिया है, सेकंड रैंक आती है ब्राजील की, थर्ड रैंक पर चाइना और चौथा स्थान आता है अपने भारत का। कथन है, अद्यतन अनेक भारतीय उद्योगों ने I S O nine double zero one, I S O nine double zero two प्रमाण पत्र जो है वो प्राप्त कर लिए हैं और इसका कारण क्या है? भारत सरकार की लाइसेंसिंग प्रणाली में काफ़ी उदारता आई है। तो जो पहला कथन है वो सही है, बहुत सारे उद्योगों ने ये प्रमाण पत्र जो है प्राप्त किए हैं, लेकिन इसका कारण ये नहीं है कि लाइसेंस आसानी से देना स्टार्ट कर दिया है। इसका कारण ये है कि इनके जो अलग मापदंड होते हैं ना कुछ, ठीक है, जैसे उद्योगों की उत्पादकता कितनी है, उपादेयता कितनी है, पर्यावरण के प्रति ग्राह्यता कैसी है, इन सारे बिंदुओं से संबंधित होते हैं कि किसी भी कंपनी को I S O nine double zero one, nine double zero two licence दिया जाना चाहिए या नहीं देना चाहिए। केवल उदारता ही इसका कारण नहीं है। तो कथन जो है वो पहला वो सही है और कारण जो है उसका वो गलत है। संप्रति भारत में गरीबी की व्यापकता के बारे में स्थिति स्पष्ट नहीं है, गरीबी निवारण कार्यक्रमों में व्यापक परिवर्तन किए गए हैं। तो इसका जो पहला कथन है आप देख रहे हैं, गरीबी कितनी व्यापक है इसके बारे में स्थिति स्पष्ट नहीं है, तो ये गलत है। स्थिति स्पष्ट है, बिल्कुल सारी चीजें पता है। और गरीबी निवारण कार्यक्रमों में परिवर्तन काफी किए गए हैं, तो ये जो है वो गलत है। आर जो है कारण इसका सही है।
अद्यतन भारत में सार्वजनिक क्षेत्र में रोजगार की वृद्धि बहुत शिथिल रही है। आर्थिक विकास में राज्य की भूमिका का पुनर्मूल्यांकन किया गया। कथन और कारण दोनों सही और इसकी एक सही व्याख्या भी ये करता है। मीरा सेठ समिति का संबंध किससे था? तो ये हथकरघा के विकास से था। मीरा सेठ के बारे में जानते हैं, इनका संबंध हथकरघा के विकास से है। इसने उन्नीस सौ सत्तानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी समिति ने। इस समिति ने पाँच सौ करोड़ रुपए के राष्ट्रीय हथकरघा कोष की स्थापना की सिफारिश की थी। मीरा सेठ ने भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग में काम किया है। उनके कई अलग अलग आर्थिक प्रयासों से हथकरघा या मत्स्य पालन के विनियमन में महिलाओं की भागीदारी जो है वो सुनिश्चित हुई थी। वे नाइनटीन नाइंटी से इक्यानवे तक यूनिसेफ की उपाध्यक्ष भी रही थी और फिर इसके बाद में इक्यानवे बानवे तक इसकी अध्यक्ष भी रही थी। इंडिया बैंड इक्विटी फंड की स्थापना किस साल हुई? नाइनटीन नाइंटी सिक्स में हुई थी। निम्न में से कौन सा एक अन्य जैसा नहीं है? तो भेल हो गया या फिर आपका सेल हो गया, ओ एन जी सी हो गया, इनके स्थापना वर्ष भी मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। Bharat heavy electronics limited, SAIL steel authority India limited, oil natural gas corporation limited, ये तीनों जो कंपनी है वन थ्री एंड फोर, ये सारी जो है ये महारत्न कंपनी है, ठीक है, महारत्न कंपनियां हैं। और ये जो है एस आर ऑयल, ये जो है महारत्न कंपनी नहीं है। तो वो पूछ रहा है कौन सी अलग है, तो तीन महारत्न है, एक नहीं है, तो एस आर ऑयल अलग हो जाएगा। व्यक्तियों को कर राहत के दृष्टिकोण से निम्न में से कौन अन्य से भिन्न है? तो जैसे इनकम टैक्स में जो छूटें मिलती हैं, इनकम टैक्स से छूट जिसको दी जाती है तो वो राष्ट्रीय बचत पत्र हैं, ठीक है। इसके अलावा आपके सार्वजनिक भविष्य निधि कोष जो है और राष्ट्रीय बचत योजना, ये सारी चीज़ें जो है इन पर कर राहत दी जाती है। इंदिरा विकास पत्र जो है इस पर कर राहत नहीं दी जाती है। कपाट का संबंध किससे है? कपाट का संबंध है ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता और मूल्यांकन से। कपाट की फुल फॉर्म आपसे पूछी जाए तो the council for advancement of people action and rural technology इसको कहा जाता है। कपाट की स्थापना दो एजेंसियों को मिलाकर के हुई है और वो दो एजेंसियां हैं आपकी council of advancement for rural technology C A R T और people's action for development P A I D, ठीक है। कपाट उन्नीस सौ उन्नीस उन्नीस सौ अस्सी के संस्था पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्था मानी गई है। इसका प्रमुख उद्देश्य है ग्रामीण विकास में उपयोगी विभिन्न तकनीकों को वित्तीय प्रोत्साहन देकर के उन्हें अधिक से अधिक लोगों के उपयोग में लेकर के आना। सुमेलन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, एनीमोमीटर से वायु की चाल मापी जाती है, ठीक है। अमीटर से विद्युत धारा मापी जाती है, पायरोमीटर से उच्च ताप मापा जाता है, टैकियोमीटर से दाबांतर नहीं मापा जाता, ये वायुयान की गति मापने में यूज किया जाता है। पारसेक किसकी इकाई है? पारसेक दूरी की इकाई है। और सामान्यतः एक पारसेक जो है वो किसके बराबर होता है? तीन गुणा दस की पावर सोलह, three into ten to the power sixteen metre के इक्वल होता है वन पारसेक।
मनुष्य की आंख में प्रकाश तरंगें किस स्थान पर स्नायु उद्वेगों में परिवर्तित होती हैं? तो जो चित्र बनता है एक तरह से इन शॉर्ट कहा जाए तो वह कहाँ बनता है? मनुष्य की आंख में जो रेटिना होती है वहां पर जो है हम किसी भी चीज को देखते हैं उसकी इमेज बनती है। जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि टेम्परेचर को नौ डिग्री सेल्सियस से गिरा करके तीन डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए? तो जब तापमान गिराया जाता है तो आयतन जो होता है जल का पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। इससे जुड़ी हुई अन्य जानकारी, सामान्य जल का जो घनत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम होता है और आयतन इस टेम्परेचर पर न्यूनतम पाया जाता है। घनत्व और आयतन में कैसा संबंध होता है? उल्टा संबंध होता है। ठंडे देशों में पारे के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता क्यों दी जाती है? क्योंकि अल्कोहल का जो द्रवांक होता है वो पारे की अपेक्षा निम्न होता है। सुमेलित करना है, लैक्टिक अम्ल दूध से रिलेटेड है, एसिटिक अम्ल सिरका, साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है और ब्यूटायरिक अम्ल जो होता है वो आपके दुर्गंध युक्त मक्खन में पाया जाता है। धब्बा रहित स्टील, धब्बा रहित स्टील का मतलब क्या होता है? स्टेनलेस स्टील जिसको हम कहते हैं। इसको बनाने में लोहे के साथ में प्रयुक्त होने वाली महत्वपूर्ण धातु कौन सी है? तो वो क्रोमियम है। आइए इसके बारे में जानकारी लेते हैं। अतिरिक्त स्टेनलेस स्टील बनाने में लोहे के साथ प्रयोग होने वाली धातुएं क्रोमियम और मैंगनीज, इन दोनों धातुओं का प्रयोग किया जाता है। स्टेनलेस स्टील में प्रयुक्त होने वाली धातुओं का जो आ, कह सकते हैं संगठन है कि कौन कौन सी चीज़ कितनी मिलाई जाती है, तो आयरन इसमें मिलता है नवासी पॉइंट चार परसेंट, क्रोमियम दस परसेंट ऐड किया जाता है, manganese point three five percent और कार्बन पॉइंट टू फाइव परसेंट मिला करके स्टेनलेस स्टील बनाया जाता है। अपमार्जक या डिटर्जेंट जो होते हैं वो मैले कपड़ों से सरलता से तेल एवं जो गंदगी होती है उसको निकाल देते हैं। कारण क्या दिया गया है कि अपमार्जक जल के पृष्ठ तनाव को बढ़ा देते हैं। तो ये बात सही है, डिटर्जेंट जो है सरलता से तेल और गंदगी को निकाल देते हैं, लेकिन ये गलत है कि अपमार्जकों से जल का सरफेस टेंशन बढ़ जाता है, ये कम हो जाता है। अपमार्जक से जल का सरफेस टेंशन कम हो जाता है, तो कारण जो है इसका कैसा है, गलत है। साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए यूज किया जाता है? तो ये आयन को त्वरित करने के लिए यूज किया जाता है। बॉक्साइट किसका अयस्क है? बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। एल्यूमिनियम के और भी अयस्क हैं बॉक्साइट के अलावा, कोरंडम, डाइस्पोर, क्रायोलाइट, ठीक है। तांबे के अयस्कों की बात करें तो कैल्कोपायराइट, कैल्कोसाइट, क्यूप्राइट, मैलेकार्ड, एजुराइट, ये सारे जो हैं तांबा के अयस्क हैं। जस्ते के अयस्क हैं कैलोमल, कैलामीन, जिंकाइट, जिंक ब्लेंड, और सीसा के अयस्क हैं गैलेना और एंजिलीसाइट, ठीक है। जीव अंतःक्षेपक, ये हिंदी में कभी कभी इतनी शुद्ध हिंदी पूछ लेता है कि कुछ भी समझ में नहीं आता।
अंतःक्षेपक ये सुई होती है जो आप लगाते हैं ना, इंजेक्शन जो होता है, तो जीव अंतःक्षेपक का मतलब है बायोलॉजिकल इंजेक्शन। ये क्या होता है, ये एक ऐसी सुई होती है जिससे कोई भी पीड़ा नहीं होती है, तो इसको हम बोलते हैं वेदना रहित, सुई विहीन, सुई भी नहीं होती है इसमें, यह मतलब अंतःक्षेपक होता है। जैसे इंजेक्शन का जो काम करते हैं, कोई भी चीज़ इंजेक्ट करी जाती है तो उसमें इंजेक्शन जो होता है उसमें सुई लगी होती है, जिससे कि सुई इंजेक्शन, नॉर्मल इंजेक्शन जो होता है उससे कोई भी चीज़, मेडिसिन वगैरह, कोई भी तरल चीज़ बॉडी के अंदर जो है पहुंचानी होती है तो उससे थोड़ी पीड़ा का अनुभव होता है। लेकिन बायोलॉजिकल इंजेक्शन जो होता है उसमें सुई नहीं होती है, कोई भी दर्द नहीं होता है और चीज़ें जो है बॉडी के अंदर जो है पहुंचा दी जाती हैं। ठीक है, तो सुई विहीन वेदना रहित अंतःक्षेपक जो होता है उसी को कहते हैं। बहुचर्चित बबल बेबी रोग, इसको बबल बेबी क्यों कहा जाता है? क्योंकि रोगग्रस्त शिशु जो होता है, जिस बच्चे को ये बीमारी होती है, वो लार के बुलबुले जो है वो बनाता रहता है। ठीक है, बबल बेबी रोग जिसे severe combined immuno deficiency S C I D के रूप में भी जाना जाता है, ये एक दुर्लभ आनुवंशिक विकार है, जेनेटिक बीमारी होती है जहां लिम्फोसाइटों की जो है वो कमी हो जाती है बॉडी में और बच्चों को गंभीर संक्रमण हो जाता है। विटामिन डी के सर्जन में निम्न में से कौन पाया जाता है? तो कैल्सीफेरोल जो है जो है पाया जाता है विटामिन डी के सृजन में। सर्वदाता व्यक्ति कौन सा है जिसका रुधिर वर्ग होता है ओ, ओ जो वर्ग है वो सर्वदाता कहलाता है। ए बी जो है वो सर्वग्राही कहलाता है। ओ रुधिर वर्ग में कोई भी एंटीजन नहीं होता, एंटीबॉडी ए बी, एंटीबॉडी दोनों पाई जाती हैं, एंटीजन कोई नहीं होता। इसी कारण इस वर्ष के जो व्यक्ति का रुधिर आधान होता है, किसी भी व्यक्ति को ये खून दे तो कोई भी ग्रुपधारी इस व्यक्ति को ले सकता है, क्योंकि कोई भी इसमें एंटीजन नहीं होता। और ओ ग्रुप जो है इसकी खोज किसने करी थी? डी कैस्टेलो और स्टर्ली ने। इसके विपरीत जब ए बी रुधिर वर्ग की बात करते हैं, ये सर्वग्राही है, इसमें दोनों एंटीजन पाए जाते हैं लेकिन एंटीबॉडी कोई नहीं पाई जाती। ठीक है, तो ये जो है सबका रक्त जो है ले सकता है क्योंकि एंटीबॉडी इसमें कोई होती नहीं है। मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ जो है संचित रहता है? ये यकृत में संचित रहता है। यहाँ पर देखते हैं सुमेलन, शुष्क बर्फ इसको कहते हैं, ठोस carbon dioxide. Gene therapy blood से जुड़े हुए रोगों के उपचार में यूज की जाती है। क्रायोनिक्स इसमें यूज होती है, पुनर्जीवित करने हेतु जीवित पिंडों का जो है जमन इसमें किया जाता है। कोबाल्ट साठ जो है वो यूज किया जाता है कैंसर के उपचार में। ठीक है, <clears throat> निम्न में से कौन संक्रमित मच्छर के काटने से नहीं होता है? तो पीत ज्वर हो गया, मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, ये मच्छरों से संबंधित बीमारियां हैं। प्लेग जो है वो चूहों के कारण फैलता है। प्लेग से हुई जानकारी देखते हैं यहाँ पे। प्लेग एक संक्रमणीय रोग है जो चूहों के द्वारा मनुष्यों में फैलता है। प्लेग रोग के जो जीवाणु होते हैं मानव शरीर में चूहों के ऊपर पाए जाने वाले पिस्सुओं के द्वारा संक्रमित होते हैं। प्लेग बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है और वो बैक्टीरिया का नाम क्या है? Bacillus pestis. Plague का सबसे खतरनाक पिस्सू जो है वो जेनोप्सिला केओपिस है।
गाय और भैंस के थनों में दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इंजेक्शन होता है, ठीक है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन एक पॉलीपेप्टाइड होता है जो दुग्ध ग्रंथियों को क्या कर देता है? उत्तेजित कर देता है और दुग्ध स्राव को विनियमित करता है। इंसुलिन जिसका नाम आप देख रहे थे ऑप्शन में, इसका प्रयोग ग्लूकोज की मात्रा को विनियमित करने के लिए किया जाता है। सोमेटोट्रोपिन हार्मोन जो है ये शारीरिक वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। और इंटरफेरोन जिसका नाम आप देख रहे थे ये एक प्रोटीन है जो वायरस संक्रमित कोशिकाओं द्वारा स्वस्थ कोशिकाओं को वायरस से सुरक्षा प्रदान करने के लिए उत्पादित की जाती है। नीली क्रांति का संबंध किससे है? मत्स्य पालन से है। कल्पक्कम के फास्ट ब्रीडर test रिएक्टर में निम्न में से कौन सा शीतलक के रूप में प्रयोग में लेकर आया जाता है? तो गलित सोडियम या तरल सोडियम जो है वो यहाँ पर शीतलक के रूप में यूज किया जाता है। निम्नांकित में कौन अंतरिक्ष शब्दावली से संबंधित नहीं है? तो टेलीमीटरिंग, भारहीनता, शिंसुलर, ये सारी जो है अंतरिक्ष से संबंधित शब्दावलियां हैं। बाइट जो है ये कंप्यूटर से जुड़ी हुई जो है शब्दावली है। कामराज योजना का उद्देश्य क्या था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को जीवंत बनाने से संबंधित है, यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस से जुड़ी हुई योजना है कामराज योजना। संगम योजना जो कि नाइनटीन नाइंटी सिक्स में आई थी, इसका उद्देश्य क्या था? ये विकलांगों के कल्याण में वृद्धि से संबंधित है। और जयंत पाटिल समिति का संबंध किससे है? जो कम वर्षा वाले क्षेत्र हैं उनके विकास से, ठीक है।